हाँ जी, गुड इवनिंग। लास्ट टाइम मुझे ऐसा लगा पोर्टफोलियो ख़त्म हो जाएगा था, पर पोर्टफोलियो ख़त्म नहीं हो पाया था। पर ये लास्ट पार्ट है, <laughs> पक्का ये लास्ट पार्ट है, इसके बाद कुछ नहीं होगा। ख़त्म कर रहे हैं हम लोग पोर्टफोलियो। पोर्टफोलियो में हम लोगों ने एक तो मॉडर्न पोर्टफोलियो थियरी किया और सीएपीएम किया। सीएपीएम में बहुत सारी चीज़ें किया, alpha, beta, beta management, security market line, asset pricing, characteristic line, बहुत सबको बहुत बहुत सारा काम किया। बीच में कुछ आया था लास्ट में, जब मैं क्लास, पिछली क्लास में मैं जेंसन अल्फा और ट्रेनर रेशो और शार्प रेशो ये सब चीज़ आया था एक क्वेश्चन में। वो क्वेश्चन में मैंने नहीं करवाया क्योंकि वो मुझे ऑलरेडी Portfolio Management में करवाना है, सॉरी म्यूचुअल फंड में करवाना है। Sharpe ratio, Treynor ratio, Jensen alpha मुझे कहाँ करवाना, म्यूचुअल फंड में डिटेल में। तो उसको हम यहाँ रिवीजन में ना लेकर म्यूचुअल फंड में लेंगे। तो सर सीएपीएम के सारे क्वेश्चन हो गए थे कि सारे क्वेश्चंस नहीं हुए थे। आज की क्लास में क्या होने वाला, आज की क्लास में क्वेश्चंस ही क्वेश्चंस होने वाले हैं और उसमें हम लोग पहला क्वेश्चन उठा रहे हैं, क्वेश्चन नंबर 22। अच्छा क्वेश्चन है। देखो काफी चीजें ऐसी हैं क्योंकि आपका कॉन्सेप्ट हो चुका है तो आपको पता है अच्छे से कि यार ये हमसे हो जाएगा। मैं उन क्वेश्चंस में वही वही चीजें डिस्कस करूँगा जो आपको करने में कठिनाई होगी। तो क्वेश्चन नंबर 22 में लिखा था, कंपनी है choice of investment between several different equity oriented mutual fund. Sir mutual fund क्या होता है? म्यूचुअल फंड पढ़ा नहीं है पर ठीक है यार, पाँच अलग-अलग जगह पैसा लगा रहा है और कितना लगा रहा है, बोले करीब करीब हम 1 करोड़ रुपए इन्वेस्टमेंट करने का सोच रहे हैं। ठीक है, mutual fund A B C D दी और उसका बीटा दिया हुआ है। ठीक है, अब ये बता दे कि 1 लाख में कितना पैसा कहां कहां लगाने वाले हैं। तो बोल रहा if the company invest 20% of its investment in each of the first two mutual fund, मतलब सर इसमें 20% लगना है और इसमें भी 20% लगना है। ठीक है, and equal amount in the mutual fund C, D और ई, और जो बचा 60% तो बोले इक्वल लगा देना, मतलब इसमें भी 20 लगा, मतलब सर ये तो सिंपल यार, सिंपल एवरेज भी करोगे तो आ जाएगा। यस, हर एक में बराबर बराबर पैसा लगा रहे हो तो क्या बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकाल सकते हो? हाँ, तो वही किया होगा, बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकाला होगा, टेबल बनाकर निकाला है बीटा ऑफ पोर्टफोलियो, कोई दिक्कत नहीं, आप भी टेबल बनाकर निकाल लेना और आंसर आ जाएगा 1.22 हो जाएगा। हाँ सर, अब दूसरा क्या बोला, दूसरा देखें, if the company invest 15% of its investment C, इसमें हो गया सर 15% और 15% इन ए, और ए में हो गया सर 15%, ठीक है 15 15 हो गया, और 10% ई, और ई में हो गया 10%, और 15 और 15 30 और 10 40 हो गया, तो बचा कितना 60। तो सिंपल सी बात है, बचा हुआ 30% इसमें आ जाएगा और 30% इसमें आ जाएगा, और बीटा ऑफ पोर्टफोलियो मांगेगा तो क्या आराम से निकालेंगे? यस, क्योंकि 8 नंबर का क्वेश्चन है तो मैं आपसे एक, अ, हाथ जोड़ के विनती कर रहा हूं कि आप टेबल में क्वेश्चन बनाना, मतलब एक लाइन में भी हो सकता, पर प्लीज एक लाइन में नहीं बनाना, पता नहीं इंस्टीट्यूट नंबर देगा कि नहीं देगा। तो पॉइंट नंबर 1 और पॉइंट नंबर 2 में कोई दिक्कत नहीं है। एक सेकंड में देख रहा हूँ क्लास। पॉइंट नंबर थर्ड जो है ना वो काम का है। If the expected return of market 12%, मतलब सर मार्केट का रिटर्न दिया है 12%, ठीक, और बीटा दिया है 1। सर ये बीटा किसका है? मार्केट का। मार्केट का बीटा 1 होता है, हमको भी पता है। What will be the portfolio का expected return in both the situation? It means यहां मेरा पोर्टफोलियो बीटा कितना आया था सर? यहां आया था 1.22, 1.22। पोर्टफोलियो का रिटर्न मांग रहा है। अगर मैं पोर्टफोलियो का रिटर्न निकालूं तो सिंपल सा फॉर्मूला है, expected return of portfolio is equal to R F plus R M minus R F और बीटा ऑफ पोर्टफोलियो। यही तो है ना यार फॉर्मूला। इस क्वेश्चन में ये नहीं दिया है आर एफ। सर करेंगे कैसे? कुछ नहीं करना भाई, इंस्टीट्यूट ने बड़े अच्छे से समझा रखा। वो कह रहा है यार 12%, ठीक है मार्केट, और कितना बीटा है 1, तो उसका ये कहना 12% कमाते हैं 1 के लिए, तो बताओ 1.22 के लिए कितना कमाएगा? यूनिटरी मेथड, मतलब सर कुछ भी बेटे ऑप्शन नहीं है हमारे पास। उनका ये कहना है कि 12% कमाते हैं 1 बीटा के लिए, तो 1.22 के लिए कितना कमाएंगे, और आंसर निकाल लिया। रटना है इसको, ठीक है, वही किया है यहाँ। एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो, अगर बीटा 1.22 है तो 12 इंटू 1.22, अगर बीटा ये है तो 1.335। सर सेकंड वाला पॉइंट नंबर 2 का आंसर नहीं निकाला है, सिंपल था तो वो तो आप निकाल लोगे।
अब चल रहे हैं आगे। ये क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15 आपके स्टडी मटेरियल का है और ये क्वेश्चन एग्जाम में भी पूछा गया था। इस क्वेश्चन में ध्यान रखना, ये क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से समझना मेरी बात को। The following information are available with respect of Krishna Limited. Krishna Limited के शेयर का प्राइस दिया हुआ है, डिविडेंड पर शेयर दिया है, मार्केट इंडेक्स दिया है, डिविडेंड यील्ड दिया और रिटर्न ऑन गवर्नमेंट बॉन्ड्स दिया है। Compute beta value of the Krishna Limited at the end of 2015 and state your observation. Beta निकालना है, बीटा कैसे निकाला जाता है सर? बीटा निकालने का ये फॉर्मूला है, standard deviation of X, standard deviation of market into correlation X और मार्केट। एक्चुअल में ये वाला फॉर्मूला है। तो एक्स का मतलब सर कृष्णा लिमिटेड हो गया, यस कृष्णा लिमिटेड दिया है और उसका डिविडेंड भी दिया है। तो सर इसकी और इसकी मदद से मतलब सर ये हो गया एक्स, यस, और सर ये हो गया मार्केट, यस, ये हो गया मार्केट, ये हो गया एक्स। तो इन दोनों का स्टैंडर्ड डेविएशन निकल जाएगा, कोरिलेशन निकल जाएगा, हाँ बहुत कुछ निकल जाएगा। तो सर आरएफ क्यों दिया है, बस यही तो समझना है। अब देखो अगर मैं होता तो मैं क्या करता, मैं बता रहा हूं। अगर मैं होता तो सबसे पहले इसके हेल्प से मैं, मैं क्या निकालता, रिटर्न, हाँ ना यार, हाँ, और इसके हेल्प से और स्टैंडर्ड डेविएशन निकालता, इसकी मदद से भी स्टैंडर्ड डेविएशन निकालता, स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एक्स निकल जाता, स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट निकल जाता, और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एक्स और मार्केट तो कोरिलेशन भी तो निकल जाता और बीटा निकल जाता। आईसीएआई इस क्वेश्चन को कैसे हैंडल किया है, बस ये समझना है आपको। आम आदमी यही करता। और सर ये आरएफ क्यों दिया है उसका सोचते बाद में ऑब्जर्वेशन बोलता तो कुछ करते। अब देखो उसने क्या किया, उन्होंने सबसे पहले किया annual return of Krishna Limited. X का जो रिटर्न है वो परसेंटेज में निकालने की कोशिश किया, हाँ वो हम भी करते, और क्योंकि इस साल का नहीं निकलेगा तो इस साल का, इस साल का और इस साल का निकालेंगे। मैंने पहली क्लास में एमपीटी में डिस्कस किया था। तो 253 माइनस 245 डिविडेंड के रूप में 22 लेना और डिवाइडेड बाय 245। तो सर ये आ गया 12.24% कब का, 2013 का। याद रखना 2012 का नहीं निकलेगा। ऐसे ही 2014 का निकाल लिया होगा, 310 माइनस दो सौ तिरपन प्लस 25 डिवाइडेड बाय 253, ये भी सही है। और ऐसे ही 2015 का भी निकाल लिया। और इस तरह से, और इन सब का अगर मैं एवरेज कर लूं, this plus this plus this divided by 3, तो आंसर आ जाएगा 20.26%। ये रिटर्न किसका निकला, कृष्णा लिमिटेड का।
अब बात किसकी करते हैं? मार्केट। मार्केट का डिविडेंड मुझे परसेंटेज में दिया है तो वो हम बाद में प्लस कर देंगे। मार्केट कितने से बढ़ रहा है हर साल ये तो निकालना पड़ेगा। 2130 जैसे इसका किया था वैसे इसका, बस यहाँ इसमें डिविडेंड प्लस किया। मार्केट में मुझे डिविडेंड ऐसे प्लस नहीं करना है, एक बार ये परसेंटेज निकल जाएगा, क्योंकि ये परसेंटेज में दिया तो फिर बाद में परसेंटेज प्लस कर दूंगा। ठीक, ठीक है, वही किया 2130 माइनस 2013 डिवाइडेड बाय 2000, जो भी आया परसेंटेज उसमें मैंने 5% प्लस कर दिया तो यह आ गया 10.81%। ये मिसप्रिंट है, इसको देख लेना। ठीक है सर, 16.3 थी और 16, और इन सब का एवरेज किया तो आंसर आ गया 14.64%। वाह, वैसे ही निकाला 14.64%। सर इसके बाद क्या करना है? इसके बाद कुछ है नहीं है। अब बीटा वाला फॉर्मूला शॉर्टकट वाला लगाना है, लगाया है आईसीआई ने, आप बड़ा वाला भी कर सकते हो फॉर्मूला लगा के। ये वाला बीटा वाला ये वाला फॉर्मूला लगाया। मैं फिर से बोल रहा हूं, आप अल्टरनेटिव तरीके से भी कर सकते थे। तो सर बीटा कैसे निकलेगा? देखिए फॉर्मूला था summation of X M, X M X minus X bar कर रहे थे, एक्स माइनस एक्स बार और एम माइनस कोवेरियंस करते थे ना, X minus X bar M minus M bar divided by standard deviation of market का स्क्वायर। तो मैं वही कर रहा हूं, एक्स माइनस एक्स बार और Y M minus M bar, बस एक्स एम साथ में ले रहा हूं। तो एक्स हमको मालूम है, अभी मैं बहुत ज्यादा डेरिवेशन पे नहीं जा रहा हूं। एक्स ये लिखा हुआ है, ये मैंने लिख लिया, और एम ये लिखा हुआ है, ये भी लिख लिया, और एक्स का एम के साथ मल्टीप्लिकेशन चाहिए वो कर दिया, और एक्स बार और एम बार तो मेरा निकला हुआ है, और एम का ये जो एम है इसका स्क्वायर कर दिया। ठीक है, अब करना क्या है, समेशन, समेशन ऐड करना है एक्स और एम। तो एक्स और एम को मल्टीप्लाई करके 932 आया, ये लिखा। ठीक, माइनस कितना पीरियड है, एन का मतलब कितना पीरियड है, 3, और एक्स बार निकला हुआ, एम बार निकला हुआ है। उसके बाद summation of M square, M square का समेशन ये है हमारे पास, माइनस तीन और इसका स्क्वायर कर लिया। ठीक सर, सुनो ना, ये याद नहीं हो सकता, किसी और तरीके से कर सकते हो ना, मैं कब मना करूं, बस बड़ा वाला टेबल बना लेना, आंसर इतना ही आएगा 1.897। ठीक, इसके बाद क्या बोला है सर, उसने बोला स्टेट your observation. अब जबकि आ गया 1.897, सुनोगे तो इस क्वेश्चन को फिर मैं कैसे सॉल्व करता, इस क्वेश्चन के से मैं अल्फा निकालता, लेकिन अल्फा में फ्यूचर का निकालता। It means क्या मुझे बीटा मालूम है 1.897? यस, तो मैं के ही निकालता, मैं के ही बोल सकता हूँ। आर एफ, आर एफ कौन सा लेते सर? आर एफ में एवरेज ले लेता। एवरेज कौन सा? ये वाला नहीं लेता कभी भी, एवरेज ये वाला लेता, छह प्लस छह प्लस छह, ठीक है। और मैं क्या करता, मैं इस बीटा को उठाता, इस बीटा को उठाता और मैं एक्सपेक्टेड रिटर्न में किससे, मैं इस क्वेश्चन को मैं फिर से बोल रहा हूं कि अगर मुझे ऑब्जर्वेशन करना होता तो मैं कैसे करता। मैं कहता यार बीटा है 1.897, तो उसके हिसाब से मैं एक काम करता हूं, सीधे तीन साल का एवरेज मैं करता आर एफ, आर एफ कितना है छह प्लस 1.897, आर एम में ये वाला नहीं लेता, अलग अलग अलग, मैं सीधा आर एम कितना ले लेता 14.64, माइनस क्या कर देता minus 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 R F कितना है सिक्स, ऐसे करके मैं एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालता पोर्टफोलियो का। एक्सपेक्टेड रिटर्न ना बोल के इसको मैं क्या बोलता के, और फिर मैं उसको 20.26 से कंपैरिजन कर लेता, बात खत्म। अल्फा निकालना था ना यार, तो अल्फा ये नहीं, इससे कंपैरिजन करता ना मैं एक्स बार से। आईसीएआई ध्यान से देखना यहां क्या कर रखा, यहां वो हर साल का अलग अलग बात कर रहा, 2013 का अलग, 2014 का अलग, 2015 का अलग। 2013 का कितना है एक्सपेक्ट 12.24% की कमाई है, और फिर के ही लिया 10.81 लिया आरएम, कौन सा वाला लिया ये वाला, और माइनस सिक्स और बीटा वन, तो उस हिसाब से आंसर आ गया 12.24 में से माइनस करेंगे हम 15.12, तो ये जो आया ये अल्फा आया नेगेटिव। हमें कमाना चाहिए 15.12, किसको देखकर? बीटा को देखकर, और हमने कमाया है 12.24, कम कमाया है सर, अल्फा नेगेटिव है तो ऐसे स्टॉक को रखना नहीं चाहिए, बेच देना चाहिए। इसी तरह से उन्होंने अलग-अलग ईयर का किया है, आपको भी ऐसे करना है। अगर मैं इस क्वेश्चन को नहीं देखा होता तो मैं ऐसे ही करता। तो यहां आपको ध्यान रखना है इंस्टीट्यूट ने क्या किया। अच्छा क्वेश्चन है जी, अच्छे क्वेश्चन। अभी जो भी चलेंगे ना सब अच्छे क्वेश्चन चलेंगे, सब आपको एग्जाम से एक दिन पहले देखकर जाना ही पड़ेगा, ऑप्शन नहीं है आपके पास। ये लो और एक बेहतरीन क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21 लिखा X Y Z has substantial cash flow, Until the surplus fund are utilized to meet the future capital expenditure likely to happen after several months are invested. Sir वो इन्वेस्टेड करना चाहता है, किसमें इन्वेस्टेड करना चाहता है? पोर्टफोलियो में। और लॉन्ग टर्म के लिए कि शॉर्ट टर्म के लिए? शॉर्ट टर्म इक्विटी इन्वेस्टमेंट के। और डिटेल दिया हुआ है। और इन्वेस्टमेंट हम कर रहे हैं, चार टाइप की स्टॉक है आपके पास, और नंबर ऑफ शेयर्स है, बीटा है, मार्केट प्राइस है और expected dividend yield. Current market return मतलब आरएम दिया हुआ है और रिस्क फ्री रेट मतलब आरएफ भी दिया हुआ है। आरएम दिया है, आरएफ दिया है। मांग क्या रहा है सर? देखिए, calculate the risk of XYZ short term in risk, calculate the risk. Sir risk मांग रहा है, calculate the risk of XYZ short term investment portfolio relative to that market. Market से रिलेटेड रिस्क मांग रहा है, मार्केट से रिलेटेड रिस्क, उसको क्या बोलते हैं सर? उसको बोलते हैं बीटा। बीटा मांग रहा है सर, बीटा मांग रहा है तो बड़ा आसान काम हो गया। ये नंबर ऑफ शेयर्स है, ये मार्केट प्राइस है, ये नंबर ऑफ शेयर्स है, ये मार्केट प्राइस है और ये बीटा है। और बीटा का मतलब हो सकता है वो पोर्टफोलियो बीटा मांग रहा हो, yes risk related to market बोला है तो पोर्टफोलियो बीटा तो निकाल ले लेंगे, सिंपल है। और वही मैं पहले काम करना, हालाँकि वो पोर्टफोलियो बीटा नहीं मांग रहा है, वो कुछ और ही मांग रहा है, बस वो समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो पहले टेबल बना के हम पोर्टफोलियो बीटा तो निकालते हैं। नंबर ऑफ शेयर साठ हजार, अस्सी हजार, एक लाख, एक लाख पच्चीस हजार, मार्केट प्राइस से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये आ गया अमाउंट, और अमाउंट है तो वेट निकाल लिया और बीटा लिख लिया, ये वाला बीटा कहाँ, ये वाला बीटा, और फाइनली आ गया वेटेड एवरेज बीटा 1.467। कोई दिक्कत है? नहीं, अभी तक तो कोई दिक्कत नहीं। अब आगे चल रहा है, ये काम कीजिए नहीं, इसको कट कर दो, ये तो मैं बच्चों को समझाने की कोशिश कर रहा था। ठीक है सर, तो अगर देखा जाए तो मेरे हिसाब से बीटा आ गया 1.467 और मेरा काम खत्म हो गया 1.467। लेकिन आईसीएआई कुछ और कहना चाह रहा है। सर क्या कहना चाह रहा है? वो कह रहा है भाई अब सुनोगे, अब सुनने वाली बात है कि यार हम लोग इतना कमा रहे हैं, it means हमने ये जो पैसा लगाया है साठ हजार इंटू फोर पॉइंट टू नाइन मतलब दो लाख सत्तावन हजार चार सौ रुपए लगाया, उस पे एक्चुअल में हमारा कमाई है 19.5% का एक्सपेक्टेड रिटर्न।
और जो दो लाख तैतीस हजार छह सौ लगाया उस पे जो रिटर्न है ट्वेंटी फोर परसेंट है। तो क्या आप मुझे पूरे पोर्टफोलियो का रिटर्न निकाल सकते हो, वेटेड एवरेज बता सकते हो? आराम से बता सकते हो। क्यों कर रहे हो वो मैं समझा रहा हूं, वो समझा चुका हूं, रिवीजन करवा रहा हूं। तो ये इस तरह से मैं वेटेड एवरेज निकाला पोर्टफोलियो का रिटर्न 22.38%। हाँ बोलो, हाँ। और जो निकाला है 22.38%, ये रिटर्न के लिए क्या बीटा होना चाहिए, इंप्लिसिट बीटा निकाला है। याद रखना आईसीएआई के हिसाब से करना कि यार ये रिटर्न कमाने के लिए एक्चुअल में बीटा क्या होना चाहिए, क्योंकि यही तो मिलने वाला आपको डिविडेंड यील्ड। बच्चे ने ये भी पूछा था सर यहाँ तो मार्केट प्राइस तो नहीं दिया, फिर कैसे करेंगे? भाई मार्केट प्राइस नहीं दिया, ये डिविडेंड यील्ड लिखा ये, ये मान लो वो आपका होल्डिंग पीरियड रिटर्न है। तो मेरे, मेरा ये कहना कि जो डिविडेंड यील्ड दिया उसके हिसाब से रिटर्न आया 22.38%। अब 22.38% आप कमाने वाले हो तो भाई इसके लिए ये कमाई ठीक है, हम एग्री है, उसके लिए बीटा होना कितना चाहिए। तो उसको मैंने यहां लिखा सी ए पी एम लगा, आर एफ मुझको मालूम है, R M minus R F, और ये बीटा निकाल और बीटा आ गया 1.42। तो वो ये बताने की कोशिश कर रहा है कि देखो जी सर 22.38% कमा रहा है आप पोर्टफोलियो से, एग्री है, उसके लिए बीटा हमारा होना चाहिए 1.42, मतलब हम रिस्क कितना ले सकते हैं 1.42, जबकि आपने जिन स्टॉक्स में पैसा लगाया है उसमें एक्चुअल बीटा है 1.467, ज्यादा रिस्क ले रहे हो। इतने रिटर्न के लिए वेटेड एवरेज इतने रिटर्न के लिए बीटा होना चाहिए, ज्यादा नहीं होना चाहिए, 1.42 पे इतने की कमाई हो जानी चाहिए। और आप जो बीटा है आपका एक्चुअल वो है 1.467, तो आपके यहां रिस्क ज्यादा है किससे, इंप्लिसिट बीटा से। बस पोर्टफोलियो is risky. Sir समझ में कैसे आएगा कि ऐसे करना है, अगर आप होते तो क्या करते, मैं पोर्टफोलियो बीटा निकालता। ये क्वेश्चन यहां के बाद आपको ध्यान से समझना है कि आईसीएआई कैसे क्वेश्चन किया है। अभी कौन से क्वेश्चंस चल रहे हैं, अभी वही क्वेश्चन चल रहे हैं जो आपको याद करने पड़ सकते हैं, ठीक है। चले जी आगे। अब उसके बाद क्या मांगा, कैलकुलेशन ऑफ अल्फा। तो हर एक स्टॉक का अल्फा ही मांगा था ना, Whether X Y Z, X Y Z should change the composition of its portfolio, क्या कंपोजिशन को चेंज कर लेना चाहिए? देखते अल्फा निकाल कर, मतलब कंपोजिशन ये है ना, 1 2 3 4 स्टॉक्स लगा है, तो देखते हैं जिसका अल्फा नेगेटिव आएगा उसको बेच देंगे, जिसका अल्फा पॉजिटिव आएगा उसको खरीद लेंगे। तो अल्फा निकाल रहा है और अल्फा का फॉर्मूला क्या है, ई आर माइनस के ई, तो ई आर है 19.5 माइनस के ई है 11 ये, तो अल्फा नेगेटिव आया तो बेच देना है। इसी तरह से हम काम करते जाएँगे। 2 3 4 5 में, 5 किधर से आ गया, 4 ही, 4 में, ठीक है ना। नेगेटिव आया तो बेच दोगे, पॉजिटिव आया तो खरीद लेंगे, हो जाएगा ये। ये वाला पार्ट कर लोगे मुझे उम्मीद है। हाँ सर, क्वेश्चन बहुत अच्छा था। चलते आगे क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 28, सारे क्वेश्चंस बेहतरीन क्वेश्चन है लास्ट, पढ़िए एक बार। क्वेश्चन नंबर 28 में लिखा expected return on two stocks for particular market return are given the following. Market return दिया 7% और 25%, और दो टाइप का स्टॉक है, एग्रेसिव और डिफेंसिव। एग्रेसिव में का कहना है कि चार, अगर मार्केट सात परसेंट, मार्केट सात परसेंट भी हो सकता है, 25% भी हो सकता है। तो एग्रेसिव स्टॉक अगर मार्केट गिरेगा तो ये ज्यादा से गिरेगा और मार्केट बढ़ेगा तो ये ज्यादा से बढ़ेगा। एग्रेसिव गिरेगा तो ज्यादा से, गिरेगा तो ज्यादा से, पर बढ़ेगा तो ज्यादा से। डिफेंसिव मार्केट गिरेगा तो ये थोड़ा सा गिरेगा, मार्केट बढ़ेगा तो ये तो डिफेंसिव स्टॉक। खैर हमको उससे मतलब नहीं है। इट मीन्स मार्केट में रिटर्न ये हो सकता है, इस स्टॉक में रिटर्न ये हो सकता है, डिफेंसिव में ये हो सकता है। सबसे पहले क्या मांगा, बीटा। क्या बीटा निकल सकता है? Yes, change in stock return divided by change in market return. Yes, तो 40 माइनस 4 और 25 माइनस 7, तो ये आ गया बीटा 2 और उसका बीटा आ गया 0.5। कोई दिक्कत है क्या? नहीं सर। अच्छा question. B, expected return of each stock if the market return is equally likely to be 7% or 25%. उनका ये कहना है कि मार्केट इक्वली हो सकता है, 7 भी हो सकता, 25 भी हो सकता। मतलब 7 होने की क्या प्रोबेबिलिटी है? 0.5। 25 होने की प्रोबेबिलिटी क्या है? 0.5। अगर ये ऐसे 50-50% प्रोबेबिलिटी तो इसकी भी तो 50-50% होगी और इसकी भी 50-50% होगी। तो वही काम किया मैंने, एक्सपेक्टेड रिटर्न निकाला है किसका? स्टॉक का।
तो एग्रेसिव स्टॉक दिख रहा है चार इंटू पॉइंट फाइव और चालीस इंटू ट्वेंटी टू परसेंट, ऐसी उसका निकालना नौ इंटू पॉइंट फाइव और अठारह थर्टीन पॉइंट फाइव परसेंट। ठीक है, आगे क्या लिखा हुआ, सिक्योरिटी मार्केट लाइन बनाना। सिक्योरिटी मार्केट लाइन का इक्वेशन है R F plus R M minus R F into beta. यह है सिक्योरिटी मार्केट लाइन का। आर एफ दे दिया साढ़े सात परसेंट और आर एम कितना है, बोले आर एम इसका एवरेज कर दो और बीटा को बीटा रहने देना। ठीक है, हो गया फिर तो। तो पहले आर एम निकाला तो ये आ गया सोलह परसेंट, तो आर एफ प्लस सोलह माइनस सात, बीटा को बीटा, बीटा चेंज कर, ये आ गया सिक्योरिटी मार्केट लाइन। ये तो मैं डिस्कस कर चुका हूँ। इसमें क्या वेरिएबल क्या चेंज होता है, बीटा, बीटा चेंज होगा तो एक्सपेक्टेड रिटर्न चेंज होगा। बाकी ये जो चीजें फिक्स होती है आपको उसको सीधा लिख सकते हो। ये बताया था मैंने कहा security market line. Calculation of alpha बोला है, हालाँकि अल्फा का मतलब यहाँ इन्होंने किसी और तरह से सॉल्व कर रखा होगा, मुझे नहीं मालूम, पर अल्फा का मतलब यहाँ ई आर माइनस के ही, के ही मान के चलूँगा। तो बाईस है ई आर, सर बाईस कैसे आया, एवरेज निकाला था ना यार आपने, यस ट्वेंटी टू और सेवन पॉइंट फाइव, सोलह minus seven point into two, तो ये आ गया माइनस टू पॉइंट फाइव और ये आ गया वन पॉइंट सेवन फाइव। हो सकता है कि आई सी ए आई ने यहाँ जो अल्फा निकाला होगा वो अल्फा कौन सा वाला निकाला होगा, सी एल वाला, मैं उसमें पढ़ना नहीं चाहता। अल्फा बोलेगा तो अल्फा ऐसे ही निकालेंगे, और जो अल्फा की मैं बात कर रहा हूँ वो सिर्फ कहाँ यूज होने वाली, कैरेक्टरिस्टिक लाइन। जब बीटा कैलकुलेशन मांगेगा और फिर अल्फा मांगेगा या सी एल मांगेगा तब वो अल्फा काम आएगा। अच्छा क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन पढ़े। हाँ sir, following information is available in respect of expected dividend दिया हुआ है, मार्केट प्राइस दिया हुआ है और market condition after one year, मतलब एक साल बाद शेयर का प्राइस 115 भी हो सकता है, नौ रुपए डिविडेंड मिलेगा, 107 भी हो सकता है और 97 भी हो सकता है। और प्रोबेबिलिटी ये है एक साल बाद। तो सर आज क्या प्राइस है, the existing market price of an equity share, अभी प्राइस कितना चल रहा है, 106।
Which is come 10% bonus debenture of rupees 6 per share. Sir अभी प्राइस क्या चल रहा, एक सौ छह रुपए चल रहा कि हंड्रेड? मेरी बात समझना, हमेशा कभी भी अगर कम डिविडेंड प्राइस होगा तो हमको एक्स डिविडेंड प्राइस लेना पड़ेगा। यहाँ कम बोनस प्राइस है, it means यहाँ प्राइस कितना है वैसे तो एक सौ छह, पर छह रुपए तो बोनस के रूप में मिल रहा, तो बोले उसको हटा के बात करो। It means share का आज का प्राइस कितना है, सौ, एक्स एक्सक्लूडिंग लेना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो शेयर का आज का प्राइस है सौ, एक सौ पच्चीस भी हो सकता है और नौ रुपए डिविडेंड में तो रिटर्न निकल जाएगा, एक सौ सात भी हो सकता है और नाइन्टी सेवन भी हो सकता है, ठीक है। पहले पढ़ लेते मांग क्या रहा है। Messrs X Finance Company Limited had offered the buyback of debenture at face value, और यहाँ बायबैक के विषय में कुछ बता रखा है, ठीक। Find out the expected return and variability of return, variability standard deviation of the equity shares if buyback offer is expect, uh, accepted by the investor. ठीक है, स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना। Also whether, whether to accept buyback offer और नॉट. ठीक है, सबसे पहले हमको क्या निकालना, एक्सपेक्टेड रिटर्न, और क्या निकालना, स्टैंडर्ड डेविएशन। तो सबसे पहले रिटर्न निकालना पड़ेगा हमको किसमें, परसेंटेज में। सबसे पहले मैंने नेट कॉस्ट निकाला जो कि आया सौ रुपए। अब रिटर्न निकाल रहा हूं परसेंटेज में, एक सौ पंद्रह माइनस सौ, एक सौ पंद्रह माइनस सौ प्लस नाइन डिवाइडेड बाय सौ। तो पहले साल या तो पहला साल नहीं, ईयर नहीं है, प्रोबेबिलिटी चौबीस परसेंट की रिटर्न हो सकती है और बारह परसेंट की भी रिटर्न हो सकती है और पॉइंट टू फाइव प्रोबेबिलिटी है कि जीरो परसेंट की रिटर्न हो सकती है। और इसकी मदद से मैंने एक्सपेक्ट रिटर्न निकाला और स्टैंडर्ड डेविएशन निकाला, ठीक है। तो एक्सपेक्ट रिटर्न आ गया बारह परसेंट, स्टैंडर्ड डेविएशन आ गया eight point four eight percent. अब दूसरा जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है, वो क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है कि बताइए इन्वेस्टर्स को बायबैक ऑफर एक्सेप्ट कर लेना चाहिए या नहीं करना चाहिए। इसका आंसर आईसीएआई की मैट में इतना बुरी तरह से लिखा हुआ है, थ्योरी है, दो तीन चार पॉइंट चार लाइन लिख दिया उन्होंने, पर मैं उस आंसर से सहमत नहीं, वो समझ में नहीं आएगा कि क्या लिखा हुआ। मैं यहाँ की बात कर रहा हूँ भाई, सिंपल लैंग्वेज में आप, मैं आपको बोल रहा हूँ, इन डिबेंचर पर इंटरेस्ट कितना मिल रहा है, दस परसेंट। मैं हूं कंपनी और आप हो डिबेंचर होल्डर, या आप हो, आपने शेयर आपको डिबेंचर मिल गए मान लो, और मैंने कहा रखो ना यार अपने पास, दिक्कत क्या है, आपको तो दस परसेंट की कमाई होगी। हाँ आप चाहो तो डिबेंचर हमको वापस कर दो, हम आपको पैसे वापस कर देंगे।
एक ही कंडीशन, आप कब तैयार हो जाओगे सवाल ही है। सर अब हम देखेंगे मार्केट में क्या चल रहा है। अगर मार्केट में रेट चल रहा है बारह परसेंट और सर आप दे रहे हो दस परसेंट, तो सर हम आपका बाईबैक ऑफर एक्सेप्ट कर लेंगे, हम आपसे पैसे ले लेंगे और मार्केट में लगा देंगे जहाँ बारह परसेंट की कमाई होगी। It means ये डिपेंड करता है कि सिमिलर डेट पे आप कितना परसेंट कमा सकते हो। अगर आप दस परसेंट से ज्यादा कमाने वाले हो तो बाईबैक ऑफर एक्सेप्ट कर लीजिए, यही लिखा हुआ। If market yield of similar debenture is more than ten percent, then investor should accept the buyback offer. ठीक, बाकी अगर किसी को याद करना है तो वो आईसीएआई ने जो लिखा वो याद कर सकता है, पर मैं नहीं करवा पाऊँगा। Question number four zero, sir back to back question चलेंगे, बैक टू बैक क्वेश्चन करेंगे, अच्छे क्वेश्चन चलेंगे। देखिए क्या लिखा है, यस लिखा A limited has an expected return. A limited का रिटर्न कितना है बाईस परसेंट, मैंने इधर अलग से लिख रखा, एक्सपेक्ट रिटर्न बाईस परसेंट, और स्टैंडर्ड डेविएशन कितना है चालीस परसेंट। ऐसी और एक कंपनी है बी लिमिटेड, उसका एक्सपेक्ट रिटर्न कितना है चौबीस परसेंट और स्टैंडर्ड डेविएशन कितना है थर्टी एट परसेंट। और बीटा ए लिमिटेड का बीटा कितना दिया है पॉइंट एट सिक्स और बी लिमिटेड का बीटा दिया है वन पॉइंट टू फोर, और कोरिलेशन भी दोनों के बीच का दे दिया पॉइंट सेवन टू, और स्टैंडर्ड डेविएशन भी दे दिया, मार्केट का स्टैंडर्ड डेविएशन कितना है बीस परसेंट। ठीक है, क्या हम पूछ क्या रहा है, पूछ रहा is investing in B limited better than investing in A limited. A limited में इन्वेस्टमेंट करने से अच्छा क्या बी लिमिटेड में इन्वेस्टमेंट करना है? देखिए बी लिमिटेड और ए लिमिटेड में रिटर्न किसमें ज्यादा है? सर बी लिमिटेड में। और सर रिस्क किसमें कम है? बी लिमिटेड में। ये दोनों चीज, बीटा नहीं देखना, बीटा तो मार्केट से रिलेटेड रिस्क। आप कहोगे सर मार्केट रिलेटेड रिस्क इसमें, पर इसमें टोटल रिस्क कम है ना यार, टोटल रिस्क सिस्टमेटिक अनसिस्टमेटिक पड़ा हुआ है। हाँ, क्योंकि रिटर्न भी ज्यादा है और रिस्क भी कम है, तो वही लिखना yes because B limited provides higher return at lower risk. ठीक, पॉइंट नंबर वन हो गया। Point number two, if you invest thirty percent in B limited, यहाँ आईसीएआई ने आपके साथ खेल खेला है।
थर्टी परसेंट इन बी और सेवेंटी परसेंट इन ए। चाहो तो लिख सकता था सेवेंटी परसेंट इन ए और थर्टी परसेंट इन बी। वो ऐसा क्यों लिखा कि आप जल्दी में गलती कर दो, आप कर लो पॉइंट थ्री इंटू और पॉइंट सेवन इंटू, गलत हो जाएगा। याद रखना ए में लगाना है सत्तर परसेंट और बी में लगाना है तीस percent. What is your expected return of portfolio and portfolio का स्टैंडर्ड डेविएशन कोरिलेशन दिया है, तो expected return of portfolio twenty two into point seven और twenty four into point twenty two point six zero. और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो मांगा तो स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो आपको पता है, ये कोरिलेशन है, फॉर्मूला पता है ना यार कि भूल गए, स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ ए पता है सर, तो आ गया thirteen point zero seven percentage. आगे क्या है, ये वाला पॉइंट भी हो गया। What is market portfolio expected rate of return, मतलब सर आर एम पूछ रहा है, yes, and how much the R F पूछ रहा है। आर एम और आर एफ कब पूछा जाता है? जब हम साइमल्टेनियस इक्वेशन से काम करते हैं, सिक्योरिटी मार्केट लाइन। हम ये मान के चलते हैं कि ये जो रिटर्न दिया है ट्वेंटी टू परसेंट और ट्वेंटी फोर परसेंट या इक्विलिब्रियम रिटर्न है। अच्छा, हम ये मान के चलते हैं कि जो सिक्योरिटी है वो करेक्टली प्राइस्ड है, करेक्टली प्राइस्ड। तो हमने इक्वेशन लिखा, एक्सपेक्टेड रिटर्न कौन कौन सी स्टॉक का लिखा, दो टाइप के स्टॉक थे शायद, कौन कौन सा, ए और बी, तो उसके हिसाब से हमने इक्वेशन बनाया। इसका बीटा हमको मालूम था, इसका beta R F R F cut कर तो एम आर पी आ गया, और एम आर पी को पुट कर दिया इक्वेशन में तो आर एफ आ गया, और फिर R M minus R F कर दिया, एम आर पी पता है तो उसके हेल्प से हमारा बीटा आ गया पॉइंट नाइन से। बीटा ही मांगा, मार्केट रिटर्न मांगा, मार्केट रिटर्न आ गया twenty two point seven three. Beta भी मांगा था क्या, पोर्टफोलियो बीटा मांगा है क्या? Yes. Point number four, what is the beta of portfolio. अगर ए लिमिटेड का वेट है सत्तर परसेंट और बी लिमिटेड, टाइम पास है यार ये तो, ये तो कर ही लोगे। बीटा ऑफ पोर्टफोलियो ठीक है। इस क्वेश्चन में क्या खास बात थी? कोई खास बात नहीं थी, बस एक इंपॉर्टेंट बात थी कि आपको याद रखना था कि सेवेंटी थर्टी में गड़बड़ मत कर देना। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, ये भी अच्छा क्वेश्चन है।
पढ़े। लिखा suppose that economy A is growing rapidly and you are managing a global equity fund. So far, you have invested only in developed country stock only. आपने साहब अभी इस स्टॉक्स में पैसा लगाया है सिर्फ डेवलप्ड कंट्री स्टॉक्स, और कुछ स्टॉक्स है इकोनॉमी ए के, और वो बोले अभी ग्रो हो रहा है, ठीक है। Now you have decided to add stocks of economy A to your portfolio. अब जो पोर्टफोलियो है आपने अभी इसमें पैसा लगा रहा, आप इसको भी इंक्लूड करना चाहते हो, ठीक है। The table below show the expected rate of return, standard deviation, correlation. All estimates are for aggregate stock market of developed country and stock. मतलब आपने अभी डेवलप कंट्री के स्टॉक्स खरीदा है, अब इसमें पैसा लगाना चाहते हो, और ये डेवलप कंट्री के जितने भी शेयर्स है उसकी बात है, एक पोर्टफोलियो है और ये पोर्टफोलियो को मेंटेन करना, ऐड करना चाहते हो, ठीक है। एक्सपेक्टेड रिटर्न दे दिया, स्टैंडर्ड मान के चलो कि यार ये एक स्टॉक है और ये एक स्टॉक है, टेंशन नहीं होगी, ठीक है। कोरिलेशन दिया, आरएफ दिया है तीन percent. You are required to determine, क्या मांग रहा है अब, अब इंपॉर्टेंट है, what percentage of your portfolio should you allocate it, allocate to stock of economy A. बोल रहा है इसमें कितना पैसा लगा है, वेट ऑफ बी बोलता हूं, इसका पूछ रहा तो इसका भी पूछ रहा होगा, अब दोनों को मिलाकर तो हमको वेट निकालना है। तो बोल रहा है इसमें कितना पैसा लगा है और इसमें कितना पैसा लगा, if you want to increase the expected rate of return, ताकि आपके पोर्टफोलियो का रिटर्न पॉइंट फाइव परसेंट से बढ़ जाए। सर तो अभी तक हम कितना कमा रहे थे? अभी तक हम कमा रहे थे टेन परसेंट और अब हम कमाना चाहते हैं टेन पॉइंट फाइव परसेंट। तो पूछा जा रहा है टेन पॉइंट फाइव परसेंट कमाना है तो बताइए इसमें कितना पैसा लगा है और इसमें कितना पैसा लगा है। That's it. तो सर वेट पूछ रहा है, हाँ कुछ बच्चों को तो ऐसा लग रहा है वेट पूछ रहा है तो चलो वेट का फॉर्मूला लगा देते, दूसरे का स्टैंडर्ड कुछ भी मत करना, सोच समझ के काम करना। वो बोल रहा रिटर्न कमाना है टेन पॉइंट फाइव, तो बताओ इसमें कितना, इसमें कितना, तो चलो काम करें, पहला वाला काम तो करते हैं।
तो वेट निकालना, अभी हम कितना कमा रहे हैं? टेन, और कमाना कितना चाहते हैं? टेन पॉइंट फाइव, तो यहाँ लिखा ten point five. Develop country stock से टेन कमा रहे और इससे फिफ्टीन कमा रहे, इसको वेट ऑफ ए ले लिया, इसको one minus weight of A ले लिया, तो उस हिसाब से वेट ऑफ ए आ गया पॉइंट नाइन और पॉइंट नाइन वन जीरो आ गया weight of B. It means नब्बे परसेंट पैसा किस में लगाएँगे? डेवलप कंट्री स्टॉक्स, और टेन परसेंट पैसा किसमें लगाएँगे? इकोनॉमी ए। ठीक है, ठीक है, मजा आ गया। Point number two, what will be the standard deviation of your portfolio? क्या मांगा जा रहा है? स्टैंडर्ड डेविएशन किसका? पोर्टफोलियो का। क्या हमको वेट पता है? पॉइंट नाइन और point one. That stocks of economy A are included in portfolio as calculated, मतलब वेट वो जो आपने कैलकुलेट किया था ना नब्बे परसेंट और दस परसेंट, उतना ही हमें पैसा लगाना, उतना ही एलोकेट करना, तो स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो क्या आएगा? क्या स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ ए मालूम है? क्या स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ बी मालूम है? क्या कोरिलेशन मालूम है? तो काम हो गया फिर तो। क्या वेट मालूम है? यस, तो वही काम किया। तो आंसर सीधा लिख दिया मैंने फिफ्टीन पॉइंट फाइव सिक्स परसेंट, आप कैलकुलेट कर लीजिए। ठीक, अब ये वाला point, point number C, also show how well the fund will be compensate for the risk. Compensate, एक बात बताओ, रिस्क फ्री पे कितना परसेंट मिल रहा है सर? तीन परसेंट, तीन परसेंट। तो इधर आपने जब डेवलप में लगाया था तो कितना कमा रहे थे सर? दस परसेंट। इधर डेविएशन है कि नहीं है? अगर मैं प-, अभी जो पोर्टफोलियो बनाया उसके हिसाब से बात ही नहीं कर रहा हूं सर, पहले जो रिस्क था वो कितना था? सोलह परसेंट। तो सोलह परसेंट रिस्क था तो आपने इसमें पैसा क्यों लगाया सर? कंपनसेशन भी तो मिल रहा था ना। और मालूम है कितना परसेंट कंपनसेशन मिल रहा था? सात परसेंट एक्स्ट्रा मिल रहा था ना सर। हाँ, यही पूछ रहा हूं कि बताओ जितना रिस्क है, डेविएशन कितना है? सोलह परसेंट। सोलह परसेंट पे आपको कंपनसेशन कितने परसेंट का मिल रहा? Seven percent extra. किसकी वजह से? रिस्क की वजह से। अगर मैं कहूं इसे बोला जाता है शार्प रेशियो, तो बिल्कुल सही। तो बोल रहा है show, also show how well the fund will be compensated for the risk undertaken due to inclusion of stock of economy A in the portfolio. Portfolio की बात कर रहे हैं, तो चलो देखते हैं। शार्प रेशियो निकालना है। शार्प रेशियो डेवलप कंट्री, सिर्फ डेवलप कंट्री में लगाया था दस माइनस तीन सोलह, answer point four three seven five. अब जब पोर्टफोलियो बनाया तो रिटर्न कितना आ गया? टेन पॉइंट फाइव, और कितना रिस्क आ गया? फिफ्टीन पॉइंट, तो आंसर आ गया point four eight two zero. सिर्फ शार्प रेशियो निकाल के रख देना, बाकी बात खत्म।
ठीक है जी, यस, अच्छा क्वेश्चन था ये भी। सर क्वेश्चन जो चल रहा है सारे कहाँ से चल रहा है? सारे आपके प्रैक्टिस में स्टडी मैट के क्वेश्चन से। कुछ जितने भी यूनिक क्वेश्चन होगा ना, टारगेट एक ही है भाई, एकमात्र टारगेट है मेरा कि एक भी क्वेश्चन रिवीजन में छूटे ना, सारे ही क्वेश्चन खत्म करो। वजह क्या है मालूम है? क्योंकि यार आ, कितना भी मैं रिवीजन करवा दूं, जो क्वेश्चन रिपीट आ रहा है उनको कितना भी रिवीजन करवा दूं, बाद में एक भी क्वेश्चन वो ऐसा उठाकर दे देता है, ये एक एक क्वेश्चन दिख रहा है तो खेल खत्म हो जाता ना यार। तो पूरा ही कर ले रिवीजन में, दिक्कत क्या है। क्वेश्चन नंबर 42 लिखा हुआ X company limited, X company limited invested on 1 April 2009 in certain equity shares as below. 1 अप्रैल 2009 को पैसा लगाया है, ठीक है, एम लिमिटेड और एन लिमिटेड दोनों में। इसमें 1000 शेयर्स खरीदा है, 100 का एक, 2 लाख रुपए लगाया है कॉस्ट, और इसमें 500 शेयर्स खरीदा, 10 का एक, इसमें कितना पैसा लगा है, 1,50,000। ठीक है, ये कब लगाया था? 1 अप्रैल 2009 को। इन सितंबर 2009, 1 अप्रैल, सुनो, अगर मैं कहूं ये है 1 अप्रैल, खत्म कब होगा यार? सर खत्म होगा 31 मार्च। यहां पैसा लगाया उसने और बोले यहां कुछ होने वाला, कुछ डिविडेंड मिलने वाला, सॉरी यहां डिविडेंड मिलने वाला यहां, ठीक है, सितंबर। तो बोल रहा है इन सितंबर 2009, और कहां एक पोर्टफोलियो बनाया, पोर्टफोलियो कितने का बना है? 3.5 लाख रुपए का, ठीक है। आगे लिखा है इन सितंबर 2009 10% dividend was paid out by M limited. 100 रुपए फेस वैल्यू है, 10% डिविडेंड, 100 रुपए का 10% इंटू 1000। बोले बीच में डिविडेंड भी मिलने वाला, कौन देने वाला है? एम लिमिटेड, ठीक है। और अक्टूबर 2009 में 30% डिविडेंड मिलने वाला, कौन देने वाला है? एन लिमिटेड। तो क्या बीच में हमको डिविडेंड का अमाउंट भी पता लग जाएगा? यस। और 31 मार्च 2010 को, यहां 31 मार्च 2010 की बात कर रहे हैं, market quotation show a value, और यहां इस एम लिमिटेड के शेयर का प्राइस है 220 और एन लिमिटेड के शेयर का प्राइस है 290 पर शेयर फॉर एम लिमिटेड और एन लिमिटेड रिस्पेक्टिवली।
It means खो क्या रहा है सर, अभी तक कुछ कुछ नहीं है। यहाँ पैसा लगाया था, बीच में डिविडेंड मिल गया और यहाँ शेयर का प्राइस हमको पता है, उसने इस ईयर की आपको इंफॉर्मेशन दे चुका है, जो हो चुका है, जो ईयर निकल चुका है। क्या मांगेगा आपसे, क्या मांग सकता है? रिटर्न ही तो मांगेगा, तो रिटर्न तो निकाल देंगे। हमको क्लोजिंग प्राइस मालूम है, हमको ओपनिंग प्राइस मालूम है, हमको डिविडेंड मालूम है, तो हम रिटर्न निकाल लेंगे। ठीक है, तो पहले तो रिटर्न मांगेगा, मुझे ऐसा लग रहा है। तो ये साल हो चुका है, अब आगे बात कर रहा है ऑन 1 अप्रैल 2010, मतलब अब यहां से स्टार्ट कर रहा है। 1 अप्रैल 2009 से यहां तक, इस यहां तक खत्म हो चुका है। अब इसके बाद की बात कर रहा हूं, क्या बोल रहा है जरा देखते हैं। 1 अप्रैल 2010 investment adviser indicates, investment adviser को लग रहा है that the dividend from M limited और एन लिमिटेड, इंडिकेट शब्द लिखा है, मतलब अब ये साल, ये साल सर आने वाला है, ये वाला साल गुजरा नहीं है अभी, ये एक्सपेक्टेड है, ये जो भी होगा वो क्या होगा, एक्सपेक्टेड, एक्सपेक्टेड। तो क्या लग रहा है, बोले ऐसा लग रहा है that the dividend from M limited and N limited for the year ended 31 March 2011 are likely to be, M limited से डिविडेंड कितना मिलेगा 20% और इससे कितना मिलेगा 35%, देखेंगे। And the probability of market quotation on 31 March, यहां का वो प्राइस बता रहा है। बोले यहां का हमको थोड़ी पक्का मालूम है, यहां का तो पक्का मालूम होगा क्योंकि ये साल तो निकल चुका है। यहां का अब हम यहां से आगे जा रहे हैं, तो बोले यहां का प्राइस क्या हो सकता है, बोले एन लिमिटेड के शेयर का प्राइस ये हो सकता है, इस बात की प्रोबेबिलिटी ये है, या ये हो सकता है एन लिमिटेड, इस बात की प्रोबेबिलिटी है। ठीक है, क्वेश्चन पढ़ा है अभी तक, मांग क्या रहा है, you are required to calculate the average return from the portfolio. Portfolio का रिटर्न मांग रहा है, कौन से पीरियड का, 31 मार्च 2010 को खत्म होने वाले साल का। यहां का पोर्टफोलियो रिटर्न मांग रहा है। हो सकता है क्या, जरा सोच के बताओ। हाँ सर हो सकता है, करे काम। इसको मैंने टेबल के माध्यम से समझाया भी। अच्छा क्वेश्चन है, बड़ा क्वेश्चन है। 1 अप्रैल 2009 और ये हमारा ईयर कहाँ खत्म होगा, यहाँ, ये एक साल है, ये 31 मार्च 2010, और एक यहाँ खत्म हो रहा है थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार ग्यारह। ठीक, वो आपसे यहाँ का रिटर्न मांग रहा है जिसको आप वो एवरेज रिटर्न दे रहा है, और वो आपसे यहाँ का रिटर्न मांग रहा है जिसको वो बोल रहा है एक्सपेक्टेड रिटर्न। तो सर एक बार निकाल ले कि यस। अब देखो मैंने आराम से डायग्राम से ही समझाने की कोशिश करूंगा कि मैंने किया कैसे कहा। एम लिमिटेड में कितना पैसा लगाया है दो लाख, और एन में कितना है एक लाख पचास हजार। नंबर ऑफ शेयर्स भी निकाल लिया, शेयर का प्राइस निकाल लिया, दो लाख रुपए और एक हजार शेयर्स, तो दो सौ रुपए का एक शेयर मार्केट प्राइस, और एक लाख पचास हजार पाँच सौ तीन सौ रुपए का एक शेयर। टोटल कितना पैसा लगा है साढ़े तीन लाख। यहां तक कोई दिक्कत है क्या? नहीं है सर। डिविडेंड भी मिला, डिविडेंड कितना कितना मिला दस परसेंट, और दस परसेंट किसका फेस वैल्यू का, और फेस वैल्यू दिया होगा, हाँ सर फेस वैल्यू है सौ रुपए, सौ रुपए का दस परसेंट कितना होता है दस रुपए, और नंबर ऑफ शेयर्स मैंने निकाल चुका हूँ एक हजार, तो यहाँ कितना मिला डिविडेंड दस हजार रुपये, ठीक कर लेना उसको, और यहाँ कितना मिला पंद्रह सौ रुपये, तो टोटल मिलाकर ग्यारह हजार पाँच सौ डिविडेंड मिला, ठीक है ना, यस। और शेयर का प्राइस क्या हो गया बोल रहा है, बोले ईयर एंड में शेयर का प्राइस हो गया दो सौ बीस और दो सौ नब्बे, तो दो सौ बीस एक हजार इंटू दो सौ बीस और पाँच सौ इंटू दो सौ नब्बे, तो ये सबको मैंने यहाँ जीरो जीरो देख लेना, तो इन दोनों को ऐड किया तो कितना आ गया तीन लाख पैंसठ हजार। अब सोच के बताना, क्या मुझे तीन लाख पैंसठ हजार मैं एक इस तरीके से निकाल सकता हूँ, तीन लाख पैंसठ हजार माइनस तीन लाख पचास हजार प्लस ग्यारह हजार पाँच सौ डिवाइडेड बाय तीन लाख पचास हजार, मेरा आंसर आ जाएगा। हाँ बोलो ना। हाँ, पर मैं एम लिमिटेड और एन लिमिटेड क्या क्या अलग से भी रिटर्न निकाल सकता हूँ या और उसका वेटेड एवरेज भी कर सकता हूँ। It means आप होल्डिंग पीरियड रिटर्न भी पोर्टफोलियो का रिटर्न ऐसे भी निकाल सकते थे, three lakh sixty five thousand minus तीन लाख पचास हजार प्लस ग्यारह हजार पाँच सौ डिवाइडेड बाय तीन लाख पचास हजार इंटू हंड्रेड, आंसर आता seven point five seven percent. पर मैं क्वेश्चन को बहुत प्यार से कर रहा हूँ, जैसे सर कैसे कर रहा है। एम लिमिटेड के शेयर का प्राइस कितना हो गया दो सौ बीस, पहले प्राइस कितना था सर दो सौ डिवाइडेड बाय दो सौ, बीच में डिविडेंड कितना मिला दस, तो उसका परसेंटेज में रिटर्न निकला फिफ्टीन परसेंट। और ऐसे एन लिमिटेड का सेम किया तो उसका निकला two point three three percent, minus में आया शायद, यस माइनस। तो दो लाख लगाया है किसमें आपने एम लिमिटेड में, उस पर पंद्रह परसेंट, डेढ़ लाख रुपए लगाया उस पर, और डिवाइडेड बाय सर, तो आंसर उतना ही आएगा seven point five seven percent. ठीक है, ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है। यस, मैंने कहा ना मैं ऐसे भी निकाल सकता था, पर मैंने इसको प्रॉपर वेटेड एवरेज के साथ में, क्योंकि क्वेश्चन बहुत अच्छा है, सीखने के लिए बहुत सारी चीजें। चलिए जी आगे। यस, अब, अब दूसरा पॉइंट करने जा रहे हैं। दूसरे पॉइंट में मांगा क्या है जरा देखते हैं। सर दूसरे पॉइंट में मांगा है calculate the expected average return, वो यहाँ का एक्सपेक्टेड रिटर्न मांग रहा है। ठीक, हमारे पास टेबल है क्या? यस। तो अब हम इंडिविजुअल निकाल ले, यहाँ है दो सौ रुपये, अब ध्यान से देखना, यहाँ दो सौ रुपये, दो सौ बीस रुपये प्राइस है सर, यहाँ का रिटर्न निकालना। तो यहाँ का हमको एम लिमिटेड का प्राइस नहीं मालूम ना सर, हम वैसे ही करते हैं P one minus P zero plus dividend. Dividend तो दे दिया है बीस रुपए एक शेयर पे, और साढ़े तीन रुपए लिखा है, ट्वेंटी परसेंट और थर्टी फाइव परसेंट लिखा होगा, वो दिक्कत नहीं है। दिक्कत यह है कि यहाँ का प्राइस क्या ले, दो सौ बीस ले कि दो सौ पचास ले कि दो सौ अस्सी ले। तो यहाँ का मुझे एक्सपेक्टेड प्राइस लेना पड़ेगा। मैंने क्या किया, दो सौ बीस इंटू प्रोबेबिलिटी, दो सौ पचास इंटू प्रोबेबिलिटी, दो सौ अस्सी इंटू प्रोबेबिलिटी, तो ये आ गया टू फिफ्टी थ्री, और ऐसे इसका किया तो ये आ गया थ्री वन टू। मतलब ये प्राइस हमको मालूम है टू फिफ्टी थ्री और ये प्राइस मालूम है हमको थ्री वन टू। अब तो काम हो सकता है, दो सौ बीस माइनस दो सौ तिरपन डिवाइडेड बाय बीस डिवाइडेड बाय नहीं दो सौ तिरपन माइनस दो सौ बीस प्लस बीस डिवाइडेड बाय दो सौ बीस। वही किया तो ये आ गया twenty four point zero nine और ये आ गया eight point eight nine percent. पर हमें किसका चाहिए, पोर्टफोलियो का, तो वेटेड एवरेज तो करना पड़ेगा। अब काम की चीज, अब वेट ये वाला लेना है कि ये वाला लेना, ये वाला लेना है, ये वाला मत ले लेना, ये तो एक साल पहले का आप यहाँ खड़े और यहाँ से पैसा लगा है ना, अब वेट लोगे तो ये वाला लोगे, पी जीरो लेना पड़ेगा ना, पी जीरो तो ये वही मैंने यहाँ काम किया होगा। तो पहले रिटर्न निकाल लिया, दो लाख बीस हजार into twenty four point zero nine, एक लाख पैंतालीस हजार into eight point seven nine divide, तो आंसर आ गया eight point zero one percent. ठीक है जी, यस सर, चले आगे। अब उसके बाद कुछ पूछा है क्या, कैलकुलेट the expected return हो गए हैं तो अच्छा ये ऊपर है क्या, सॉरी मैंने देखा नहीं था। इसके बाद क्या मांग रहा है, point number three, advise X limited of the comparative risk in to investment by calculating, क्या करना है हमको, हमको निकालना है स्टैंडर्ड डेविएशन। ये खेल है भाई, और स्टैंडर्ड डेविएशन के लिए हम लोगों को परसेंटेज में काम करना पड़ेगा। स्टैंडर्ड डेविएशन कहाँ का निकलेगा, in each case. Sir standard deviation हमको यहीं का निकालना है कि यहीं, क्योंकि प्राइस अलग-अलग हो सकता है, दो सौ बीस भी हो सकता है, दो सौ पचास भी हो सकता है, दो सौ अस्सी भी हो सकता है, तो कितना डेविएट हो सकता है रिटर्न में ये देखना पड़ेगा।
तो अब मुझे पॉइंट टू, पहले एम लिमिटेड की बात कर रहा हूँ, 220 भी हो सकता है, हाँ बोलो ना यार, 220 भी हो सकता है, 250 भी हो सकता है और 280 भी हो सकता है। इसके हिसाब से रिटर्न निकाला गया, बाकी डिविडेंड तो बीस बीस ही रहेगा। तो रिटर्न निकला 9.09, 22.73 और 36.36%। 9.09% की भी कमाई हो सकती है, इस बात की प्रोबेबिलिटी है 0.2। ये रिटर्न हो सकता है, इस बात की प्रोबेबिलिटी है 0.5। ये रिटर्न आ सकता है, इस बात की प्रोबेबिलिटी है 0.3। ऐसे ही एन लिमिटेड का भी कर लोगे। और फाइनली इसको फिर हम टेबल में, इसको मैंने बोला एक्स, एक्स का मतलब क्या हो गया एम लिमिटेड, और फिर पी एक्स से मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया 24.09, वही आना था एक्स माइनस एक्स बार और स्क्वायर किया और जो आया ये आ गया स्टैंडर्ड डेविएशन। स्टैंडर्ड डेविएशन किसका आया, ये एक्स का। ऐसे ही हमने किसका किया, दूसरा एन लिमिटेड, उसका भी निकाला और काम किया, स्टैंडर्ड डेविएशन आ गया 4.83%। तो कौन, किसमें स्टैंडर्ड डेविएशन ज्यादा, इसमें, it means ये कम रिस्क है। Standard deviation of M is more than standard deviation, hence stock M is more risky. ठीक है भाई, बहुत हिम्मत चाहिए, अच्छे अच्छे क्वेश्चन है ये सब कुछ, प्रैक्टिस चाहिए इस पे, एक बार करके नहीं जाओगे दिक्कत में पड़ोगे। ठीक है सर, सी ए पी एम खत्म क्या? यस। तो फाइनली मॉडर्न पोर्टफोलियो थियरी खत्म, हाँ सर, और सी ए पी एम खत्म, कैपिटल एसेट प्राइसिंग मॉडल, उसमें बहुत कुछ था, बहुत कुछ था भाई, करते करते थक गए। अब करेंगे आर्बिट्रेज प्राइसिंग थियरी एपीटी, और उसके बाद करेंगे पोर्टफोलियो रीबैलेंसिंग, काम खत्म हो जाएगा। ठीक है, तो करते हैं आर्बिट्रेज प्राइसिंग थियरी। चले जी आगे चल रहे हैं, और अब आखिरी टॉपिक, और जिसका नाम क्या है, आर्बिट्रेज प्राइसिंग थियरी। स्टार्ट करें। यस। तो पहला जो पढ़ा एमपीटी, सीएपीएम में क्या था सर? सीएपीएम में होता क्या था? एमपीटी में क्या करते थे सर? एमपीटी में हम कोरिलेशन निकालते थे दो स्टॉक्स के बीच में, और टारगेट ये होता था कि कोरिलेशन नेगेटिव होना चाहिए, अगर नेगेटिव कोरिलेशन है तो रिस्क कट जाता था। सीएपीएम में हमने कहा कि यार हम आपस में स्टॉक्स का क्यों कोरिलेशन निकालें, बीच में इकोनॉमी रखें, इकोनॉमी, और इकोनॉमी के बढ़ने कम होने से स्टॉक के रिटर्न में क्या फर्क पड़ेगा।
और सीएपीएम में यार इकोनॉमी का मतलब क्या है? बोले सीएपीएम कैप्चर क्या करता है? बोले इकोनॉमी, तो इकोनॉमी मतलब सेंसेक्स या निफ्टी ले लो, सीएपीएम का ये कहना था। एपीटी या इसको बोलते हैं मल्टी फैक्टर्स मॉडल। एपीटी में इनका ये कहना है कि आप एक फैक्टर कैसे ले सकते हो, इकोनॉमी सेंसेक्स या निफ्टी से को आप इकोनॉमी नहीं बोल सकते। इकोनॉमी में एक से अ-, के अलावा और भी तो फैक्टर्स है ना जो इकोनॉमी को प्रभावित करते हैं। उसमें जीडीपी है, उसमें इन्फ्लेशन रेट है, उसमें इंटरेस्ट रेट है। इन्फ्लेशन के बढ़ने से मार्केट रिटर्न में कितना चेंज होगा, इंटरेस्ट रेट के बढ़ने से आपके स्टॉक के रिटर्न में कितना फर्क पड़ेगा, स्टॉक के रिटर्न में। एक्सचेंज रेट, डॉलर के रेट के बढ़ने से आपके स्टॉक के रिटर्न में कितना फर्क पड़ेगा, और फर्क अलग-अलग भी पड़ सकता है। डॉलर का रेट बढ़ता है तो, तो एक फैक्टर डॉलर, तो जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिजनेस करती है ऐसी कंपनी पर ज्यादा फर्क पड़ेगा, उनका बीटा ज्यादा हो सकता है, किसी का बीटा कम हो सकता है। कहने का क्या तात्पर्य है सर? कहने का मतलब ये है कि जो सीएपीएम पढ़ा था हमने, सीएपीएम वो डिपेंड क्या कहता था कि यार वो इकोनॉमी पर डिपेंड करता था, और इकोनॉमी में मतलब हम सिर्फ सेंसेक्स या निफ्टी को लेते थे, हम मार्केट को लेते थे। पर रियलिटी में क्या होता है, रियलिटी में इकोनॉमी जो डिपेंड करता है वो किस सेवरल फैक्टर्स पे डिपेंड करता है, जिसमें जीडीपी हो सकता है, इंटरेस्ट रेट हो सकता है, एक्सचेंज रेट हो सकता है। एपीटी में हम वही काम करने जा रहे हैं। एपीटी में जो हम एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालने जा रहे हैं वो यूजिंग, यहाँ ठीक कर लेना, मल्टी फैक्टर्स मॉडल को यूज करने जा रहे हैं, ठीक है। तो इक्वेशन सीएपीएम का क्या होता था ईआर निकालने का, आरएफ प्लस एमआरपी मतलब market risk premium into beta. APT में क्या होगा, RF plus FRP. Sir FRP क्या है, factor risk premium, factor risk premium one into beta one. एक फैक्टर ले लिया सर, फैक्टर कौन सा ले लिया, सेंसेक्स ले लिया, ये एक फैक्टर है। दूसरा फैक्टर ले लिया, कौन सा फैक्टर ले लिया, इंटरेस्ट रेट, ये भी एक फैक्टर है। इस तरह से हम फैक्टर लेते जाएँगे और इसको क्या नाम दिया हमने, इसको नाम दिया मल्टी फैक्टर्स मॉडल, ठीक ठीक है सर, चले आगे। Yes, question number twenty eight, example number twenty eight से समझने की कोशिश करता, थोड़ा सा स्पीड से चलेंगे। आरएफ दिया है छह और फैक्टर रिस्क प्रीमियम दिया, इन्फ्लेशन का, इंटरेस्ट रेट का, करेंसी रेट का, और उसका फैक्टर भी दे रखा। फैक्टर का मतलब बीटा।
यहाँ बीटा लिखा होना चाहिए, फैक्टर रिस्क प्रीमियम है और ये फैक्टर है, फैक्टर भी बोलते हैं या इसी को बीटा भी बोलते हैं, बीटा फैक्टर। तो करना क्या है, आरएफ तो लेना ही पड़ेगा, factor risk premium 1 into beta 1, factor risk premium 2 into beta 2, factor risk premium into, into beta 3, तो ये निकल जाएगा expected return as per arbitrage pricing theory, हो जाएगा। बच्चों वाला काम है sir. Question number 29, example number 29, अच्छा एग्जाम्पल है, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा इस एग्जाम्पल से। आरएफ दिया है 6%, फैक्टर 1 फैक्टर 2, रिस्क प्रीमियम दिया है और बीटा दिया है, यह है stock A, beta 1 beta 2 और उसका रिस्क प्रीमियम दिया हुआ है, और ये स्टॉक बी का बीटा, बीटा 2 और दोनों का risk premium. Calculate return, expect return, और किसके हिसाब से, आर्बिट्रेज प्राइसिंग थियरी के हिसाब से आपको एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालना है। आर एफ प्लस ए का निकालना है, तो factor risk premium 1 into beta 1 और factor risk premium 2 into beta 2, 6 plus 5 into 1.2 और 3 इंटू पॉइंट नाइन, तो आ गया 14.7%। ठीक ऐसे ही stock B 5 into point five और 3 इंटू वन पॉइंट फाइव, तो ये आ गया 13%। ठीक है जी, ठीक है सर। दूसरा ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सपोज पहला वाला तो चलो हो जाएगा, सपोज वी इन्वेस्ट 80% इन स्टॉक ए, स्टॉक ए में लगा रहे हैं हम लोग 80% और स्टॉक बी में लगा रहे हैं कितना परसेंट, 20%। स्टॉक ए में 80%, स्टॉक बी में 20%। कैलकुलेट फैक्टर सेंसिटिविटी 1, मतलब बीटा ऑफ पोर्टफोलियो मांग रहा है, और कौन सा फैक्टर 1 का, फैक्टर 1 का beta of portfolio, beta of portfolio, और कौन सा बीटा, बोले बीटा 1, यह बीटा 2, तो बोले बीटा 1 में 80% जो 1.2 है, 1.2 उसमें पैसा कितना लगा ए में, ये पैसा ए में लगा है, मतलब ए का बीटा है 1.2, बी का बीटा है 0.5, है ना, ध्यान से करना। तो क्या पोर्टफोलियो का मतलब आप इसको भूल जाइए बोल रहा है, बस इसी की बात करो, क्या बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकाल सकते हैं? यस सर, इसमें पैसा लग रहा है 80%, इसमें लग रहा है 20%, तो बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकल जाएगा। वही किया है, 1.2 इंटू पॉइंट एट और पॉइंट फाइव इंटू पॉइंट टू, तो आंसर आ गया 1.06।
पॉइंट नंबर थ्री, ये भी इंपॉर्टेंट है। Suppose we want to create a portfolio, हमको पोर्टफोलियो बनाना है, ठीक है, और पोर्टफोलियो बनाना है मतलब हमको ऐसा पोर्टफोलियो बनाना है ताकि beta factor sensitivity two of portfolio, मतलब बीटा ऑफ पोर्टफोलियो, ये वाला जो बीटा दिख रहा है ना, बीटा ऑफ पोर्टफोलियो कितना आ जाए, should be one, one आ जाए। तो बताओ इसमें कितना पैसा लगेगा, इसमें कितना, सिर्फ इसी पे फोकस करना हो जाएगा क्या? हाँ सर, तो बस वही काम की कर रखा, वन लिया है, point nine into weight of A और one point five one minus weight of A, ये कहाँ से आया पता है ना यार, point nine into weight of A, one point five into weight of B is equal to क्या आना चाहिए सर, is equal to आना चाहिए वन। इसके हिसाब से वेट निकाला, वेट ऑफ ए आ गया point eight three three, weight of B आ गया वन पॉइंट वन सिक्स सेवन। ठीक है सर। एग्जाम्पल नंबर थर्टी, और कुछ सीखने को मिलेगा। एग्जाम्पल नंबर थर्टी की बात कर लेते हैं। लिखा है beta one beta two A और बी ए बी, ध्यान से भर करना काम करना। बोले ये स्टॉक ए और ये स्टॉक बी, ए में बीटा वन और बीटा टू दिया, बी में बीटा वन और बीटा टू दिया, मतलब ये फैक्टर वन का बीटा फैक्टर टू का बीटा। इसका एक्सपेक्टेड रिटर्न निकल गया फोर्टीन पॉइंट सेवन परसेंट, इसका एक्सपेक्टेड रिटर्न है थर्टीन परसेंट और आर एफ कितना दिया है छः। Calculate factor risk premium one and factor risk premium two. Sir ये क्या चीज है जरा समझाओगे बेटे? कुछ नहीं, एमआरपी मांग रहा है। इक्वेशन याद है आपको? यस सर। सीएपीएम का कैसे करते थे sir? E R is equal to R F plus factor risk premium one into beta one, और यहाँ जाएगा factor risk, factor risk premium two into beta two, है ना यार। यस। अब बताओ मुझे ये मालूम है क्या? यस फोर्टीन पॉइंट सेवन, और ये मालूम है कितना? थर्टीन। आर एफ मालूम है क्या? यस। आर एफ कितना है? छः, छः plus plus factor risk premium पता है क्या नहीं? पर बीटा वन याद रखो, इसका कैसे निकालते हैं? One point two factor risk premium one into one point two plus factor risk premium two into point nine, ऐसा ही कुछ निकालते थे ना यार, याद है? हाँ सर, रिटर्न तो हम ऐसे निकालते थे, बस इसी से मैं फैक्टर रिस्क प्रीमियम वन और टू निकालने की कोशिश करूंगा। अब सुनो यार, चौदह माइनस चौदह, फोर्टीन पॉइंट सेवन में से सिक्स सीधा माइनस करके भी तो लिख सकते हैं ना, बाकी इधर वाला पार्ट अलग लिख लेते हैं। यस, तो वैसे ही मैंने किया, fourteen minus six, fourteen point seven में से सिक्स माइनस कर दिया, तो सर ये आ गया एट पॉइंट सेवन। उसके बाद one point two F R P one और point nine F R P two, this is equation number one. ऐसे ही फोर्टीन पॉइंट थर्टीन में से सिक्स माइनस किया तो सेवन पॉइंट फाइव, वन पॉइंट फाइव। अब कुछ तो करना पड़ेगा सर, क्या किया जाए, इस इक्वेशन को सॉल्व कैसे करते हैं? तो सुनो यार, साइमल्टेनियस इक्वेशन है, आप जैसे चाहो वैसे सॉल्व कर सकते हो, पर फिर भी मैं, मैं पॉइंट फाइव को इक्वेशन वन से मल्टीप्लाई कर दूं और वन पॉइंट टू को इक्वेशन टू से मल्टीप्लाई कर दूं, ये आता है, मान के चल रहा हूं साइमल्टेनियस इक्वेशन, और मल्टीप्लाई कर दिया तो ये आंसर आएगा, ये कट गया तो फाइनल आ गया फैक्टर रिस्क प्रीमियम टू कितना आ गया थ्री, और इसी भी को किसी भी इक्वेशन में रख दिया तो आंसर आ गया फाइव हो जाएगा। चलो जी, तो एपीटी का क्वेश्चन बनाना स्टार्ट करें। हाँ सर, तो सबसे पहले ले रहे हैं अच्छा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 46, अच्छा क्वेश्चन है, पढ़े। लिखा mister Nirmal Kumar has categorize all available stocks, जितने भी अवेलेबल स्टॉक्स है उनको पूरे मार्केट के स्टॉक को चार कैटेगरी में डिवाइड किया है इन्होंने। जितने भी मार्केट में अवेलेबल स्टॉक है, कुछ छोटी कंपनी स्मॉल कैप और कुछ स्मॉल कैप वैल्यू, कुछ लार्ज कैप ग्रोथ और कुछ लार्ज कैप वैल्यू, चार कैटेगरी में डिवाइड कर दिया सारे स्टॉक्स को। कुछ स्टॉक्स को यहां डाला, कुछ को यहां डाला, कुछ को यहां डाला, चार category. Mister Nirmal Kumar also estimate the, the weights of above categories of stock in the market index, और वेट भी पता कि यार कितने कितने परसेंट, वेट भी निकाल दिया उसने, ठीक है। Further the sensitivity of return on this category of stock to three important factor, और फैक्टर भी दिया, सेंसिटिविटी दिया हुआ है। सबसे पहले इनमें कितना कितना वेट्स है, तो वेट्स है बोले इसमें 25% पैसा लगा, इसमें 10%, इसमें 50%, इसमें 15%। और फैक्टर वन दिया बीटा, बीटा मतलब सर वो सीएपीएम वाला क्या, यस सीएपीएम वाला, ये जो है ये सीएपीएम वाला है, वो वाला बीटा। दूसरा फैक्टर है बुक प्राइस और तीसरा फैक्टर है इन्फ्लेशन, ठीक है।
Rate of return on treasury bond, मतलब ये दिया हुआ, ये क्या हो गया हमारा आर एफ, आर एफ दिया है 4.5%। Required using arbitrage pricing theory, determine the expected return on market index. किसके हिसाब से? एपीटी के हिसाब से। कैसे काम किया जा सकता है सर? देखो सबसे अच्छा दो, दो काम हो सकते हैं, या तो हम पोर्टफोलियो बीटा निकाल ले, है ना यार, portfolio beta, portfolio beta, portfolio beta, और फिर एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो निकाल ले। रिस्क प्रीमियम भी दिया हुआ है, ये रिस्क प्रीमियम। या तो सर ऐसा करते हैं, इसका रिटर्न अलग निकालते हैं, इसका रिटर्न अलग निकालते, इसका अलग और इसका अलग, और फिर उसका हम वेटेड एवरेज कर लेते हैं, वो भी चलेगा। वैसे ही किया होगा अलग अलग। तो पहले एक्सपेक्ट रिटर्न ऑफ मार्केट, नाम क्या क्या है, स्मॉल कैप ग्रोथ। तो मेरे बच्चे जो है वो बोलते हैं हम इतना बड़ा नाम लिखने में दिक्कत है, तो चलो उन्होंने छोटा छोटा लिख दिया। इंडिविजुअल निकाला, इंडिविजुअल कैसे निकाला? सबसे पहले आर एफ कितना दिया, 4.5 है ना जी, फिर 6.85 into point eight minus three point five into one point nine minus, sorry, point six five into one point three five, तो ये पहली कंपनी का निकल जाएगा। तो आंसर आ गया 5.9925%। ऐसे ही दूसरे का निकाला, तीसरे का निकाला, चौथे का निकाला, और फिर इसका हमने क्या कर दिया, वेटेड एवरेज, तो ये आ गया मार्केट रिटर्न। मेरे ख्याल से कोई दिक्कत नहीं होनी थी इसमें, ठीक है। Point number B, using capital asset pricing model. बोले सीएपीएम के हिसाब से आप एक्सपेक्ट रिटर्न, सीएपीएम मतलब मालूम है, बोले आप इनको और इनको इग्नोर कर दीजिए, इसी को लेकर बना सकते हो। क्या बना लेंगे सीएपीएम से? इसका मतलब सिर्फ बीटा वन ही, यही वाला बीटा लेना, हर एक का हम क्या निकालेंगे, एक्सपेक्टेड रिटर्न, और फिर पोर्टफोलियो का निकाल लेंगे। उन्होंने कैसे किया ये देख लेते। इन्होंने कहा यार क्यों टाइम पास करें, इन्होंने सबसे पहले बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकाल लिया, और बीटा ऑफ पोर्टफोलियो आएगा वन, वन ही आना था सर, वन क्यों आना था, मार्केट है यार, तो मार्केट का बीटा वन है, और वन के हिसाब से फिर उन्होंने एक्सपेक्टेड रिटर्न निकाला, R F plus R F और beta of portfolio, beta of portfolio लिया तो ये आ गया 11.35%, ठीक है। Point number C, point number C क्या बोल रहा है, बोले mister Nirmal Kumar wants to construct a portfolio, और उसमें सिर्फ पैसा लगा रहे स्मॉल कैप वैल्यू में।
मतलब ये जिसका बीटा है पॉइंट नाइन, और इसके अलावा लार्ज कैप ग्रोथ में जिसका बीटा है वन पॉइंट, इसमें कुछ पैसा लगा रहा है और इसमें कुछ पैसा लगा रहा है, ठीक है, ताकि पोर्टफोलियो का बीटा कितना आ जाए वन। तो वेट निकालिए, बोल रहा निकल जाएगा, वन रखना है, point nine into weight of A one point one six five, one minus weight of A, इससे करोगे तो निकल गया वेट सिक्सटी टू परसेंट और थर्टी एट परसेंट। ठीक है जी, ठीक है सर, चले आगे। यस, अब जो करोगे वो एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करने जा रहा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन बहुत अच्छा क्वेश्चन है, technical question, question number forty seven. चले पढ़े क्वेश्चन को। लिखा है mister Kapoor owns a portfolio with the following characteristics. ध्यान से करना भाई, ऐसा नहीं कि क्वेश्चन बनेगा नहीं, आपसे बन सकता, पर ध्यान से करना पड़ेगा क्योंकि इसमें वेट नेगेटिव आएगा, फिर आप फंस जाओगे। Security X, security Y, risk free security, factor one sensitivity, this this beta, beta है एक्स का, बीटा है वाई का, और रिस्क फ्री का बीटा तो जीरो होता है। और ये देखो इसका बीटा है, इसका बीटा है और रिस्क फ्री का beta zero. It is assume that security return are generated by two factors model. अब ये वाला पॉइंट अच्छे से पढ़ना, क्या बोल रहा मिस्टर कपूर हैज कितना पैसा है, इसको बोलते ऑन फंड। सर बोले एक लाख रुपए, ठीक है, और शॉर्ट सेल किया पचास हजार। शॉर्ट सेल मतलब समझते हो ना यार, हाँ सर, किसी से पैसे उधार लिया, तो एक लाख खुद के पास था, पचास हजार किसी और से उधार लिया, उधार मान के चलो, हालाँकि शॉर्ट सेल आपको अच्छे से आता है, डेरिवेटिव में किया, तो टोटल यार हमारे पास एक लाख पचास हजार रुपया जमा हो गया। और शॉर्ट सेल कौन सा सिक्योरिटी किया, सिक्योरिटी वाई, और परचेस किया हमने डेढ़ लाख का सिक्योरिटी एक्स, खुद का था एक लाख, सिक्योरिटी वाई में शॉर्ट सेल किया पचास हजार, तो टोटल कितना हो गया डेढ़ लाख, और डेढ़ लाख रुपए किसमें लगा दिया, सिक्योरिटी एक्स में। What is the sensitivity of mister Kapoor portfolio to two factor, आपको बीटा ऑफ पोर्टफोलियो मांगा है।
और बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकाला जा सकता है, सबसे पहले वेट निकालना पड़ेगा। तो वेट निकाले, तो वेट देखो कैसे निकाला है। पहले वेट ऑफ एक्स, नीचे हमेशा ऑन फंड रहेगा, मैंने आपको करवाया हूँ अच्छे से। हाँ सर, तो खुद का पैसा और एक्स में कितना पैसा लगाया, एक लाख पचास हजार, तो वेट ऑफ एक्स कितना आ गया, वन पॉइंट फाइव। क्या वेट वन से ज्यादा आ सकता है? यस, करवा चुका हूँ। और वेट ऑफ वाई निकालना पड़ेगा, तो वेट ऑफ वाई याद रखना, शॉर्ट सेल किया तो माइनस में आएगा और नीचे हमेशा ऑन फंड, तो वेट ऑफ वाई आ गया माइनस पॉइंट फाइव। अब हमको वेट पता लग गया, वेट ऑफ एक्स कितना है सर, वेट ऑफ एक्स है वन पॉइंट फाइव और वेट ऑफ वाई है माइनस पॉइंट फाइव जीरो। ठीक है, मांग क्या रहा सर? मांग रहा है हमसे बीटा ऑफ पोर्टफोलियो। अब इसको ध्यान से, ये फैक्टर वन, फैक्टर टू, तो पहले फैक्टर वन, ये वाला बीटा, ये बीटा वन है और इसका पोर्टफोलियो और इसका वेट हमको मालूम है, इसका वेट है वन पॉइंट फाइव और इसका वेट है माइनस पॉइंट फाइव जीरो, तो बीटा पोर्टफोलियो निकल सकता है। यस, पॉइंट सेवन इंटू one point five और one point five into minus point five, या माइनस का साइन है, तो ये आ गया पॉइंट थ्री सेवन फाइव। ऐसे सेकेंड फैक्टर का भी निकाल लिया, आंसर आ गया पॉइंट थ्री फाइव। ठीक है, ठीक। सबसे ज्यादा दिक्कत पॉइंट नंबर टू में हो रही थी बच्चों को। Point number two, if mister Kapoor borrows एक lakh at the, at the risk free rate, एक लाख रुपए है बोले हम रिस्क फ्री पे बोरो कर रहे हैं, ठीक है, एक लाख रुपए बोरो कर रहे हैं, and the invest the amount he borrow, और जो एक लाख रुपए बोरो कर रहे हैं ना उसको इन्वेस्ट कर रहे हैं along with the original amount rupees one lakh, और हमारे पास तो वन लाख था, one lakh in security X Y in the same proportion as described in part one. ये एक समस्या है, यहाँ वेट निकालने में दिक्कत हो रही थी बच्चों को, बोल क्या रहा है यही समझ में नहीं आ रहा था। एक लाख रुपए क्या हमारे पास है? यस। एक लाख रुपए क्या हमने बोरो किया? यस। तो टोटल हमारे पास कितना हो गया? दो लाख रुपए। अब देखो मैं कैसे कर रहा हूं, एक लाख रुपए हमारे पास है, एक लाख रुपए हमने बोरो किया, तो टोटल कितना हो गया? दो लाख। और दो लाख को किस तरह से इन्वेस्ट करना एक्स और वाई में, जैसे फर्स्ट पार्ट में किया था, जिस प्रपोर्शन में फर्स्ट वाले में किया था। तो प्रपोर्शन क्या था? वन पॉइंट फाइव और पॉइंट फाइव, माइनस पॉइंट फाइव, उसी प्रपोर्शन में बांट रहा है। डिटेल में डिस्कशन किया हूं यार, अभी उतना डिस्कशन नहीं कर सकता मैं।
तो सर एक्स में कितना पैसा लगाना है? दो लाख का वन पॉइंट फाइव, तीन लाख। सर वाई में कितना पैसा? दो लाख का पॉइंट फाइव, एक लाख रुपए माइनस है, ठीक। और रिस्क फ्री पे भी एक लाख रुपए क्या चीज है? माइनस में। तो वेट ऑफ एक्स निकालते हैं, तीन लाख डिवाइडेड बाय एक lakh three, weight of Y minus एक लाख डिवाइडेड माइनस वन, और आर एफ पे भी माइनस है, बोरो किया है वन लाख वन लाख तो minus one, three minus one minus one, weight आ गया। और उसके हिसाब से फिर हमने निकाला point seven five into three, one point five minus one और जीरो इंटू माइनस वन, तो आंसर कितना आ जाएगा? पॉइंट सेवन फाइव। फिर से बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकाल रहे हैं और फिर ही ऐसे किया वापस, ये माइनस नहीं है यार, minus one into one point और माइनस वन इंटू जीरो, तो आंसर कितना आ जाएगा? पॉइंट सेवन जीरो। ठीक है, अच्छा दूसरा पार्ट तो अच्छा है। सर प्लीज इस क्वेश्चन को डिटेल में समझा दोगे क्या? समझा दूंगा, अभी तो नहीं समझा सकता रिवीजन में, कभी और, जिन्होंने मुझसे क्लास नहीं किया है, जिन्होंने क्लास किया भैया लेक्चर देखो, डिटेल में समझाया। ठीक है सर, आगे चले। What is the expected return, expected return premium of factor two? Expected risk premium होना चाहिए था, वो रिस्क रिटर्न प्रीमियम बोल रहा है। सुनो इन्होंने कैसे किया, इन्होंने रिस्क प्रीमियम कैसे किया, हद कर दिया इन्होंने। बोले रिस्क प्रीमियम ऐसे निकालते हैं, एक्स का ऐसे निकाले पंद्रह माइनस दस और बीस माइनस दस, एक ही बताया, ऐसे नहीं करना है। अगर बोल रहा what is the expected risk premium of factor two, अगर ऐसा है तो मैं आपको बता रहा हूं, मैंने इस इक्वेशन से काम करवा रखा हूं क्लास में, आप भी ऐसे करना। It mean simultaneous equation ले लिया और ये ले लिया, और वो क्या मांग रहा है, फैक्टर रिस्क प्रीमियम टू मांग रहा है। इसको आंसर किया तो आंसर आ गया जीरो, और स्टडी मैट में भी जीरो ही दिया हुआ है। ये साइमल्टेनियस इक्वेशन आपको आता है, ये करवाया हूं मैंने एग्जाम्पल के साथ में, ठीक है। सर इस क्वेश्चन में क्या खास बात थी, क्वेश्चन स्पेशल था, क्वेश्चन ही स्पेशल था। तो बस आर्बिट्रेज प्राइसिंग थ्योरी में इतना ही होगा और इससे ज्यादा क्या होगा, ठीक है। इसके बाद हो गया, इसके बाद हमने किया था पोर्टफोलियो रीबैलेंसिंग या पोर्टफोलियो रिवीजन भी बोलते हैं। मतलब होता क्या है, होता यह है यार कि हमने पोर्टफोलियो बनाया, ठीक है सर, तो एक बार मैंने मान लो दो जगह पैसा लगाया, इक्विटी में पैसा लगाया एक लाख रुपए और बॉन्ड्स में पैसा लगाया एक लाख रुपए।
तो वो हमेशा उतना ही लगा रहने दो, जो है देखा जाएगा, लगा रहने दो उतना। हालाँकि इक्विटी में कम ज्यादा भी होगा, यस, तो ज्यादा होगा कम होगा, शेयर का प्राइस गिरेगा, तो क्या उसको छूना नहीं है कि कुछ बेचोगे खरीदो, कुछ तो चेंज करोगे। तो चेंज करना है कि नहीं, और चेंज करना है तो किस स्ट्रेटेजी से काम करना है, उसको बोलते हैं पोर्टफोलियो रीबैलेंसिंग या पोर्टफोलियो रिवीजन। पोर्टफोलियो रीबैलेंसिंग या पोर्टफोलियो रिवीजन। और उसमें तीन रीबैलेंसिंग स्ट्रेटेजी है। पहला था बाय एंड होल्ड स्ट्रेटेजी, एक था कांस्टेंट मिक्स, और तीसरा था कांस्टेंट प्रपोर्शन पोर्टफोलियो इंश्योरेंस करके था। ठीक कर लेंगे नाम में मैं सर ये बाय एंड होल्ड क्या है, ये मैं यहाँ तो नहीं समझा रहा हूँ, इसको कट कर दो। ये है सबसे पहली buy and hold, buy and hold, खरीदो और छोड़ो बस। मान लो इसको समझाते हुए काम कर रहा हूँ, समझना जरूरी है तभी क्वेश्चन होने वाला है। तो मान लो ये पोर्टफोलियो है सर, इसमें कुछ पैसा हमने बॉन्ड्स में रखा, कुछ पैसा इक्विटी में। मान लो हमने दो लाख का पोर्टफोलियो बनाया जी, तो दो लाख के पोर्टफोलियो हमने किया क्या सर, ठीक है, दो लाख का पोर्टफोलियो बनाया। मान लो, मान लो कुछ दिनों बाद, एक महीने बाद इक्विटी जो है वो दस परसेंट से बढ़ गया, मतलब एक लाख से, ये एक लाख है ना इक्विटी, एक लाख से एक लाख दस हजार हो गया। और बॉन्ड में मैं कोई चेंज नहीं कर रहा हूं, मैं नो इंटरेस्ट वाला। सर कैसे हो सकता है, बॉन्ड में इंटरेस्ट तो मिलेगा। मैं कहता हूं एक लाख का एक लाख बॉन्ड है, तो टोटल मिलाकर मेरा पोर्टफोलियो दो लाख दस हजार हो गया। उसको कुछ रीबैलेंस करना है, कुछ चेंज करना है, कुछ बेचना है, बोले कुछ नहीं करना, एक बार खरीदा ना उसके बाद छोड़ दो, एक साल तक भूल जाओ, हो सकता ऐसे ही अगर दस परसेंट डाउन हो गए तो नो डाउट इक्विटी कम हो गया, बोले अभी भी छूना मत इसको, जैसा है वैसा रहने दो। इसको बोलते हैं buy and hold strategy. Sir इससे क्या फायदा और कब फायदा होगा? जब इक्विटी बढ़ेगा, मान लो इक्विटी बढ़ेगा, अगर इक्विटी बढ़ा तब यार ये ठीक है इक्विटी बढ़ेगा तो यार मेरा पोर्टफोलियो भी तो बढ़ेगा, अभी दो दस है फिर और बढ़ते जाएगा। पर अगर इक्विटी कम हुआ तो मेरा पोर्टफोलियो भी कम होगा, कम होगा हो जाने दो, लेकिन मैं जानता हूं कि एक लाख रुपए मेरा, अगर ये जीरो भी हो जाता, जीरो भी हो जाता तो भी तो मेरा एक लाख रुपए सेफ है, बाय एंड होल्ड। ठीक ठीक। दूसरा कांस्टेंट रेशियो प्लान। सर ये क्या होता था, इसको भी समझाना पड़ेगा। कांस्टेंट रेशियो प्लान, सुनो, पोर्टफोलियो जिसमें बॉन्ड कितने का है, एक लाख, और इक्विटी कितने का है, एक लाख, ठीक है। अब इसमें क्या करना होता, बस समझने की कोशिश करना। टोटल पोर्टफोलियो कितने का है, दो लाख। इक्विटी बढ़ा कितने परसेंट से बढ़ा, दस परसेंट से, मतलब सर जो एक लाख था वो एक लाख दस हजार हो गया, यस, तो टोटल कितना हो गया, दो लाख दस हजार। अब मैं चेंज करूँगा और हमारा टारगेट है कांस्टेंट रेशियो प्लान का मतलब क्या होता है कि ये जो दो दस है ना, ये अलग अलग रेशियो हो गए, हमारा रेशियो सेम होगा, बराबर बराबर होगा। It means दो लाख दस हजार को बराबर करने की कोशिश करो तो दो लाख दस हजार डिवाइडेड बाय टू, तो एक लाख पांच हजार यहां, ये मिसप्रिंट है, और एक लाख पांच हजार यहां, इस तरह से हमको करना पड़ेगा। It means जब भी ये अनइक्वल आएगा, एक लिमिट है कि यार हर पंद्रह पंद्रह दिन में चेक करेंगे या हर तीस तीस दिन में चेक करेंगे, और जब भी ये अनइक्वल आएगा तो हम इसको रेशो कांस्टेंट कर देंगे। सर करेंगे कैसे, जरा सोचें। हाँ, अगर जैसे इक्विटी एक लाख दस हजार का हुआ और बॉन्ड हुआ एक लाख का, तो हम इक्विटी जो है वो बेच देंगे और बॉन्ड खरीद लेंगे। हाँ बिल्कुल सही, ठीक ठीक है सर। और इधर भी देखो सर, अगर इक्विटी दस परसेंट से कम हुआ, मान लो कम हुआ, तो यार ये रेशो तो अलग अलग हो गया, तो टोटल एक नब्बे इसको बराबर करते तो बराबर किया। It means मैंने क्या किया सर, इक्विटी कम हुआ तो मैंने इक्विटी खरीद लिया, है ना, यस बाय इक्विटी। अब मैं आपसे कुछ पूछ रहा हूं, कौन सा स्ट्रेटेजी अच्छा है? सुनना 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 ध्यान से सर। जब इक्विटी बढ़ा, नहीं, जब इक्विटी बढ़ा तो आपने इक्विटी जो है वो बेचा और बदले में बॉन्ड्स खरीद लिया। मतलब सर जो चीज बढ़ रही है, जो चीज बढ़ रही है आप उसको खरीद रहे हो और बॉन्ड में डाल रहे हो, फिर बढ़ा, फिर खरीदा और बॉन्ड में डाला, है ना। मतलब सर इक्विटी के बढ़ने से आप इक्विटी क्या कर रहे हो, बेच रहे हो, सॉरी बेच रहे हो। इक्विटी बढ़ा तो मैंने बेचा। और यहां बोलो इक्विटी कम हुआ, एक लाख से नब्बे हजार हुआ, तो जो कम हुआ मैंने उसमें और पैसे डाला, फिर कम होता तो उसमें और पैसे डालता, फिर कम होता तो उसमें और पैसे डालता। ठीक, क्या यहां सेफ हो सकते हो? ये बोल सकते हो कि नहीं यार मेरा एक लाख तो बचेगा ही बचेगा, कोई नहीं। अगर ये कम होते जा रहा तो बॉन्ड का पैसा इक्विटी में, बॉन्ड का पैसा इक्विटी में, बॉन्ड का पैसा इक्विटी में, तो आप तो बर्बाद हो रहे हो। मतलब जिधर डूब रहे हो उधर और डबल डूब रहे हो। आप सोचो ना यार थोड़ा सा।
और इधर जबकि चीजें बढ़ रही है तो उसमें से पैसा निकाल रहे हो आप और वापस बॉन्ड में डाल रहे हो। गड़बड़ है ना थोड़ा सा। कौन सी स्ट्रेटजी अच्छी है, बाय एंड होल्ड की कांस्टेंट रेशियो प्लान? और आंसर आपका आएगा, अभी ऐसा लग रहा है सर बाय एंड होल्ड अच्छा है, कम से कम एक लाख रुपया मिलेगा ना यार, इधर जीरो भी, पर इधर तो यार बर्बाद, जहाँ बर्बाद हो रहा है वहीं और पैसा लगा रहे हो आप। एक बात बताऊँ, हम इक्विटी कब खरीद रहे हैं सर? जब इक्विटी कम हो जाता है, कम हो गया तो हमने इक्विटी खरीद लिया। हम इक्विटी कब बेच रहे हैं, शेयर्स कब बेच रहे हैं? जब सर शेयर्स महँगा हो जाता तो हम शेयर्स बेच देते हैं। इसका मतलब इक्विटी जो शेयर्स है जब सस्ता होता है, जब सस्ता होता तो हम शेयर्स खरीदते हैं, जब महँगा होता तो हम शेयर्स बेचते हैं। इसका मतलब यार मार्केट ऐसा होता है, कम ज्यादा कम ज्यादा कम ज्यादा कम ज्यादा। मतलब सर जब कम होता है तो हम शेयर्स खरीद लेते हैं, जब ज्यादा होता तो हम शेयर्स बेच देते हैं, फिर कम हुआ तो शेयर्स खरीदो, जब ज्यादा हुआ तो शेयर्स बेच दो। यस, ये अच्छी स्ट्रेटजी है जब मार्केट एक रेंज के अंदर कम ज्यादा हो रहा है तो। ठीक, मैं थ्योरी क्यों समझा रहा हूं ये समझा चुका हूं। और एक कौन सा था, सीपीपीआई। सीपीपीआई क्या कह रहा था, मैं बहुत ज्यादा डिटेल में जाने लगा हूं जबकि मुझे नहीं जाना, मैं भूल जाता हूं कि मैं आपका रिवीजन करवा रहा हूं, ये चीजें आपको पहले से पता हुआ। ठीक है, सीपीपीआई में इसी का जस्ट उल्टा होता है। सीपीपीआई बोलता है यार अगर जो चीजें बढ़ रही है, अगर इक्विटी बढ़ी तो और इक्विटी खरीदिए, और बड़ी इक्विटी तो और इक्विटी खरीदिए, पर अगर वो गिरना चालू हो रही है तो उसमें से पैसा निकालो और बॉन्ड, क्योंकि यार जो चीजें, अ, डाउन हो रही है उसमें क्यों पैसा रख रहा है, वो सीपीपीआई बोलता है। खैर उस पर मैं नहीं जा रहा हूं और मैं ये थियोरी भी डिस्कस नहीं कर रहा हूं, ये डिटेल में डिस्कशन कर चुका हूं। मैं सीधा जा रहा हूं क्वेश्चन नंबर 48। मुझे भी क्लास खत्म करनी है, रिवीजन को रिवीजन क्वेश्चंस बनाए ज्यादा अच्छा, रिवीजन को रिवीजन की तरह रखते हैं। तो आते हैं क्वेश्चन नंबर 48। क्वेश्चन नंबर 48 अच्छा क्वेश्चन है, मिस सुनिधि वाला क्वेश्चन। डिटेल में तो यार इसके तो यूट्यूब में बहुत सारे टीचर्स के वीडियो डाले हुए हैं, अच्छा क्वेश्चन है ये, लेकिन पोर्टफोलियो रीबैलेंसिंग का, और शायद चलो छोड़ो। Miss Sunidhi is working with MNC at Mumbai. She is well versed with the portfolio management techniques and wants to test one of the techniques on the equity fund. She has constructed and compare the gain and loss from the technique with those from a passive buy and hold.
जो मिस सुनिधि है ना, उन्होंने अपनी कुछ स्ट्रेटजी बनाया है, ठीक है, और उससे जो गेन और लॉस हो रहा है उसको वो कंपैरिजन करना चाहते हैं बाय एंड होल्ड स्ट्रेटजी से। The fund consist of equity only. जो बाय एंड होल्ड में पैसा लगा रहे हो उसमें सिर्फ इक्विटी में पैसा लगा रहे हो, ठीक। अच्छा, बॉन्ड्स में पैसा ही नहीं बोल रहे, बाय एंड होल्ड की बात कर रहे। हालाँकि बाई एंड होल्ड का थ्योरी पढ़ोगे ना तो उसमें आधा पैसा या कुछ पैसा बॉन्ड्स में होगा, कुछ पैसा इक्विटी में, पर इसमें बोला कि जो आप पैसा लगा रहे हो, अ, बाई एंड होल्ड में, बाई एंड होल्ड में टोटल पैसा कहाँ लगा रहे हो, बोले हम सिर्फ और सिर्फ इक्विटी में लगा रहे हैं, ठीक। And the ending NAV of fund has constructed for the last 10 month, और ये एंडिंग एनएवी दे रखा है दिसंबर जनवरी फेब, नीचे होगा मार्च अप्रैल, फिर होगा मई जून जुलाई, इतनी उन्होंने दे रखा। वो इधर इस वाले पेज में आ गया अगस्त सितंबर तक है। Assume Sunidhi had invested a notional amount, कितना पैसा लगाया जा रहा है, दो लाख, दो lakh equally in equity fund and conservative portfolio bonds. It means एक लाख रुपया उन्होंने इक्विटी में लगाया और एक लाख रुपए बॉन्ड्स में लगाया। ये किसकी स्ट्रेटजी है, मिस सुनिधि की। और बोले किससे कंपेयर, कंपेयर कर रहा है, बाई एंड होल्ड से, जिसमें सारा पैसा दो लाख किसमें लगाया है, इक्विटी में लगाया है, ये बोला है, ठीक है। In the beginning of December 2008 में लगाया है। And the total portfolio was rebalance, बोले हर बार रीबैलेंस होगा, कब होगा, each time the NAV of the fund increase और डिक्रीज। और कितने परसेंट से, बोले पिछला जो एनएवी है ना, पिछला एनएवी उससे 15% से ज्यादा बढ़ता है या उसके 15% से ज्यादा गिरता है, तो बोले रीबैलेंसिंग करें, वो चेक करना पड़ेगा आपको, ठीक है। You are required to determine the value of portfolio for each level of NAV, और साफ-साफ लिखा है constant ratio plan, constant ratio plan. अब देखो कैसे काम हुआ, ठीक है, मैं बहुत ज्यादा तो नहीं बताऊँगा, काम काम की चीज कर लेते हैं। अब पहली बात, कब पैसा लगा रहे हो सर, दिसंबर 2018, एनएवी कितना था 40।
तो यहाँ एनएवी कितना था? चालीस, ठीक। और कितना पैसा लगाया कंजर्वेटिव, मतलब बॉन्ड में कितना पैसा लगाया? एक लाख, और इक्विटी में कितना पैसा लगाया? एक लाख। तो टोटल कितना पैसा लगाया? दो लाख। और यहाँ ये इक्विटी का पैसा, तो नंबर ऑफ यूनिट्स भी निकाल कर रख लो, नंबर ऑफ शेयर्स जैसे नंबर ऑफ यूनिट्स। तो सर एक लाख डिवाइडेड बाय चालीस, तो टोटल कितना यूनिट्स है? पच्चीस सौ यूनिट्स है, ठीक है, ठीक है। अब अगले बार यूनिट्स का प्राइस एनएवी कितना हो गया सर? पच्चीस हो गया। सबसे पहले ये चेक करना पड़ेगा क्या चालीस माइनस पंद्रह परसेंट करो, चालीस माइनस पंद्रह परसेंट थर्टी फोर होता है। क्या ये थर्टी फोर से भी ज्यादा डाउन हो गया या पच्चीस हो गया? तो अब रीबैलेंसिंग करना पड़ेगा। सर अगर ये थर्टी फाइव होता तो रीबैलेंसिंग नहीं करते। It means अगर एनएवी पंद्रह परसेंट से ज्यादा डाउन हो रहा है तो फिर आपको रीबैलेंसिंग करना पड़ेगा, ठीक। तो सर करना क्या था? एक लाख इसमें तो चेंज होना नहीं है। ये वाला क्या हो गया भाई इसका हाल, कितना यूनिट्स था टोटल? सर पच्चीस सौ था, इनटू रेट हो गया पच्चीस, तो सिक्सटी टू फाइव हंड्रेड हो गया। तो अब मेरा पोर्टफोलियो कितने का है? मेरा है one sixty two five hundred, one sixty two five hundred. अब इसको रीबैलेंसिंग करना है और कांस्टेंट रेशियो में इसको आधा आधा करना पड़ेगा, तो one sixty two five hundred divided by two, तो एट वन टू फाइव जीरो और एट वन टू फाइव जीरो। इसका मतलब सर जो सिक्सटी टू फाइव हंड्रेड है अब आपका एट वन टू फाइव जीरो हो गया, यस eight one two five zero. इसका मतलब सर कि हमने यूनिट्स खरीदा होगा, yes eight one two five zero minus sixty two five hundred, अठारह हजार सात सौ पचास रुपया हमने लगा दिया वापस, कहां से? इक्विटी में। कहां से बेच के? बॉन्ड्स बेच दिया आपने, डिवाइडेड बाय डिवाइडेड बाय अठारह हजार सात सौ पचास डिवाइडेड बाय पच्चीस, तो हमने एडिशनल यूनिट्स खरीदा कितना? सात सौ पचास। तो टोटल अब कितना यूनिट्स हो गया हमारे पास? तीन हजार दो सौ पचास। ठीक है जी, ठीक है। अगले बार एनएवी कितना हो गया सर? ये हो गया थर्टी सिक्स। क्या एनएवी बढ़ गया? यस, पच्चीस से बढ़ गया। क्या पंद्रह परसेंट से ज्यादा बढ़ा? पच्चीस प्लस पंद्रह परसेंट twenty eight point seven five से भी ज्यादा बढ़ा, तो रीबैलेंसिंग करना पड़ेगा। फिर हमने क्या, पहले जो कि वो लिख दिया ये है। अब यहां यहां देखो, यहां यूनिट्स कितना था मेरा सर? तीन हजार दो सौ पचास।
तो तीन हजार दो सौ पचास इंटू थर्टी सिक्स तो एक लाख सत्रह हजार हो गया। और इन दोनों को मैंने टोटल मारा तो ये आ गया one ninety eight two five zero divided by क्या करोगे? Two, one nine eight two five zero divided by two, तो नाइन नाइन वन टू फाइव और नाइन नाइन वन टू फाइव। इसका मतलब जो एक लाख सत्रह हजार था उसका आपने नाइन नाइन वन मतलब सर यूनिट्स बेचा है, यस, एक लाख सत्रह हजार minus nine nine one two five, one seven eight seven five का यूनिट से बेचा है, कितने के हिसाब से? थर्टी सिक्स, तो कितना यूनिट से बेच दिया? Four ninety six point five three. याद रखना यहाँ बच्चों ने, बहुत सारे बच्चों ने गलतियां ये किया है कि वो यूनिट्स को राउंडेड ऑफ कर सक कर रहे थे, राउंडेड ऑफ नहीं करना है, फ्रैक्शन है तो फ्रैक्शन में आपको लेना पड़ेगा। तो जो यूनिट्स थी तीन हजार दो सौ पचास, अब ये माइनस करने के बाद होगी two seven five three point four seven. फिर देखो, फिर थर्टी सिक्स से कितना हो गया? Thirty two, thirty six minus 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 पंद्रह परसेंट, थर्टी पॉइंट सिक्स से भी ज्यादा अगर डाउन होगा तो रीबैलेंसिंग होगा, और ये तो पंद्रह परसेंट से ज्यादा डाउन हुआ ही नहीं तो रीबैलेंसिंग की जरूरत नहीं है। बस यहां वैल्यू दिखाकर छोड़ देना, हो जाएगा। अब तो आइडिया दे दिया हूं कैसे करना है करके, लास्ट तक करते जाना, लास्ट तक करते जाओगे तो वैल्यू कितना आ गया सर? वैल्यू आ गया दो लाख चालीस हजार सिक्स फोर्टी सेवन, और यहां वैल्यू कितना है? दो लाख साठ हजार। तो कौन सी अच्छी है? दो लाख साठ हजार वाली, ठीक है, पेशिव बाय है ना होल्ड अच्छी, ठीक है जी। ये क्वेश्चन आपको करना है। और एक क्वेश्चन कहां से है? एक क्वेश्चन है सीपीपीआई से, उसको भी समझा दूं कि थोड़ा सा। सीपीपीआई में एक फॉर्मूला आता है E is equal to M A minus F. Sir ये क्या कहना चाहता है? ये कहना चाहता, बिल्कुल ध्यान से समझना बेटे, ये फॉर्मूला यूज होने वाला है। मान लो आप सीए लोग हो, आप सीए हो, और मैं आपको कितना रुपए दे रहा हूं? मैं आपको दे रहा हूं पूरा पांच लाख रुपए। मैंने कहा यार ये पांच लाख रुपए रखो और आपकी जहां मर्जी वहां पैसे लगाओ, आप इक्विटी में लगाना इक्विटी में लगाओ, बॉन्ड में लगाना बॉन्ड में लगाओ, आपकी मर्जी। आपने कहा पक्का ना? मैंने कहा पक्का यार, जहां लगाना लगाओ। अब आपको ये डिसाइड करना है कि इक्विटी में कितना लगाना और बॉन्ड में कितना लगाना है, ठीक है। अब ध्यान से सुनना मेरी बात। आपने कहा कि सर ऐसा है कि आप पांच लाख रुपए दे रहे हो, कुछ तो एक्सपेक्टेशन होगा मिनिमम। मैंने कहा यार मार्केट को देखते हुए मिनिमम मुझे चार लाख तो किसी भी हालत में वापस कर देना भाई, चार लाख नहीं साढ़े चार लाख रुपए मुझे वापस चाहिए।
मतलब, मतलब सीधी सी बात बोल रहा हूं, आप पचास हजार रुपया की डुबा भी लोगे, डूब भी जा, लगा दो इक्विटी में, पूरा की पूरा जीरो कर दो तो भी कोई समस्या नहीं। साढ़े चार लाख रुपए तो मुझे कम से कम मिनिमम साढ़े चार लाख रुपए डाला कर दोगे। ऐसा नहीं है कि मैंने पांच लाख दिया पांच लाख उड़ा दिए, बोले ठीक। सवाल है कि बॉन्ड में कितना पैसा लगाना और इक्विटी में कितना पैसा लगाना। सर सीधा दिख गया ना यार, सामने वाले क्लाइंट को साढ़े चार लाख रुपये वापस चाहिए, हाँ तो पचास हजार इक्विटी में लगा दो सर, साढ़े चार लाख रुपए बॉन्ड में लगा दो। इसका मतलब यार आप ये बोल रहे हो कि आप इतने बेवकूफ हो कि पूरा पचास हजार की पचास हजार डुबा दोगे, मतलब इक्विटी जीरो हो जाएगा। जीरो थोड़ी ना होता है यार, दस बीस परसेंट गिरता होगा। It means हमें इक्विटी में कितना पैसा लगाना है। सामने वाले को जो मिनिमम चाहिए वापस उसको बोला जाता है फ्लोर, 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 उसको चाहिए साढ़े चार लाख। और टोटल एसेट कितने का है? पांच लाख। तो पांच लाख में से साढ़े चार लाख उसने छूट कितने की दे रखा है? पचास हजार। खेलने की दे रखा पचास हजार, खेलो, हम मालूम है हम रिस्क लेंगे, हमको मालूम है पचास हजार जीरो नहीं होने वाला, तो चलो ना थोड़ा सा डबल लगा कर देखते हैं। और ये मल्टीप्लायर क्या है? टू, ये दिया रहता है जनरली, ये दिया रहेगा, आप टेंशन मत लो इसका, ठीक है, ठीक है सर। तो फॉर्मूला है इक्विटी में कितना पैसा लगाना है और इक्विटी में कितना पैसा लगाना, उसका मैंने फॉर्मूला दे दिया आपको, ठीक है। बाकी फिर ये मैं सीपीपीआई समझाने की कोशिश कर रहा था, जरूरत नहीं है, <clears throat> बहुत ज्यादा कॉन्सेप्ट में मैं घुस नहीं रहा हूं आपको, ठीक है। एक क्वेश्चन है, वो क्वेश्चन करवाना था और क्वेश्चन नंबर है फोर्टी नाइन। करे? हाँ सर, बस ये आखिरी क्वेश्चन है और इसके बाद एक कॉर्नर थ्योरम का क्वेश्चन है, बस बात खत्म हो जाएगी। लिखा है इंदिरा हैज अ फंड, कितना? बोले तीन लाख, तीन लाख रुपए फंड है, इसको एसेट्स बोलता। Which she wants to invest in share market with rebalancing target. और रीबैलेंसिंग कब करना है? हर दस दस दिन में रीबैलेंसिंग करना है। Start with for a period of one month from now, ठीक है। अभी निफ्टी कितना है? पांच हजार तीन सौ छब्बीस है अभी Nifty. The minimum Nifty within a month, और एक महीने बाद जो निफ्टी है वो four seven nine three point four हो रहा है। कहना क्या चाहता, मैं आपको पैसे दे रहा हूं, मैं कहता हूं एक महीने तक खेलो, एक महीने बाद मुझे वापस कर देना, और आप रीबैलेंसिंग हर दस दस दिन में कर लो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो सुनो, एक महीने, अभी निफ्टी कितना है फाइव थ्री टू सिक्स, एक महीने बाद कितना हो सकता है फोर सिक्स, मतलब निफ्टी कितने परसेंटेज से गिर सकता है, निकाल सकते हो क्या? Five three to six Minus four seven nine three point four divided by four seven nine three point four, नहीं फाइव थ्री टू सिक्स, ये तो निकला हुआ है। कितने परसेंट से गिर सकता है? दस परसेंट से। तो भाई मैं जो आपको तीन लाख रुपए दे रहा हूं ना, मैं भी मान के चल रहा हूं मार्केट बराबर, गिराना है, डाउन करना, लॉस करवाना है करवा दो, पर मैक्स दस परसेंट, उससे ज्यादा नहीं। It means मुझे तीन लाख का नब्बे परसेंट तो चाहिए, मुझे दो लाख सत्तर हजार, ये निकालना पड़ेगा, इस क्वेश्चन में निकाला है। मुझे दो लाख सत्तर हजार चाहिए चाहिए, इसको बोला जाता है फ्लोर। ठीक है, she wants to know as to how she should rebalance her portfolio under the following situation according to the theory of constant proportion portfolio insurance policy. और मल्टीप्लायर में कितना ले लेना, टू। ठीक है, तो मुझे एक तो चाहिए एसेट्स तीन लाख और फ्लोर दो लाख सत्तर हजार। तो सबसे पहले आज इक्विटी में कितना पैसा लगाओगे टुडे? इक्विटी में तीन लाख माइनस दो सत्तर इंटू टू, तो आंसर कितना जाएगा, साठ हजार। तो तीन लाख में इक्विटी में लगाओगे साठ हजार और दो लाख चालीस हजार किस में लगा दोगे, बॉन्ड्स में। कब लगाए ये पैसा? आज। आज से ठीक दस दिन बाद इक्विटी कितना हो गया, अब ये समझना आपको। बोल रहा है कि आज से ठीक दस दिन बाद निफ्टी हो गया फाइव वन टू टू, जब पैसा लगाया था निफ्टी था फाइव थ्री टू सिक्स। मैं ये मान के चल रहा हूं, मान के क्या चल रहा हूं, लिखा for the sake of simplicity assume that value of her equity component will change in tandem with that of Nifty. क्या कहें, और risk free he is going to invest will have no beta. ठीक है, वो क्या कहना चाहता है, वो ये कहना चाहता है कि सर जिसमें मैं हम जिन इक्विटी में हम पैसा लगा रहे हैं ना, हाँ इक्विटी में पैसा लगा रहे हो, तो बोले वो मार्केट अगर डाउन होगा तो इक्विटी भी डाउन होगा उसी प्रपोर्शन में, मार्केट बढ़ेगा तो इक्विटी भी बढ़ेगा उसी प्रपोर्शन में, मार्केट के बराबर है। अच्छा सर, और रिस्क फ्री पे का को, में कोई चेंज नहीं होने वाला, और रिस्क फ्री में कोई इंटरेस्ट भी नहीं है, ऐसा बोला है। तो अब सुनो ध्यान से, जब मैंने साठ हजार रुपया लगाया था, किसमें लगाया था, इक्विटी में, तो उस समय निफ्टी था ये, अब निफ्टी ये हो गया, तो बताओ इक्विटी में कितना चेंज हो रहा है, बस वही मैं कर रहा हूं। साठ हजार लगाया था उस समय निफ्टी था फाइव थ्री टू सिक्स, अब हो गया फाइव वन टू टू, तो इक्विटी का वैल्यू ये हो गया, और बॉन्ड्स का वैल्यू ये है, उसमें कोई चेंज ही नहीं है। तो टोटल मिलाकर मेरा पोर्टफोलियो कितना का हो गया, एसेट्स कितने का हो गया, two nine seven seven one two. अब मुझे क्या करना है, रीबैलेंसिंग।
और रीबैलेंसिंग फिर से ई निकाल रहा हूं, इक्विटी में कितना पैसा लगाना है, टू। अब है एसेट्स ये, और फ्लोर तो दो लाख सत्तर हजार ही रहेगा, तो इक्विटी में अब पैसा लगाना है five five four two five point three one. तो वही बता रहा इक्विटी में इतना पैसा लगेगा, और ये है टोटल, उसमें से पचपन हजार इसमें लगा दिया तो बचा हुआ किसमें लगा दोगे, बॉन्ड्स में लगा दोगे। फिर दस दिन बाद फिर स्टार्ट कर देना वैसे जैसे कर रहे हो। पचपन हजार चार सौ पच्चीस जब आपका लगा था इक्विटी में, उस समय निफ्टी था five one two two point nine six, अब निफ्टी हो गया five five three nine point zero four. उससे फिर इक्विटी का आएगा, बॉन्ड्स का तो जो था कितना था ये यही रहेगा, तो टोटल पोर्टफोलियो कितने का आ गया ये, और फिर क्या हो जाएगा रीबैलेंस। अच्छा क्वेश्चन है, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, मजा आया था जब हम लोगों ने किया था। तो यही था पोर्टफोलियो रीबैलेंसिंग, ठीक है जी। एक और छोटा सा कॉन्सेप्ट बच्चा है, इसलिए करवा रहा हूं क्योंकि उसका क्वेश्चन इस अटेम्प्ट में आया हुआ था, और वो है कॉर्नर थ्योरम। ये जो करवाया हूं क्लास नंबर फिफ्टीन में एग्जाम्पल्स, ये एग्जाम्पल काम का नहीं है। कुछ बच्चों ने कहा था कि सर डेट हो और इंटरेस्ट भी हो तो क्या है, तो मैंने एग्जाम्पल के थ्रू बताने की कोशिश किया था, प्लीज इसको मत करना, रिवीजन है तो रिवीजन की तरह। अब एक कॉन्सेप्ट और बच्चा है, this is minimum variance portfolio या कॉर्नर थ्योरम या कॉर्नर पोर्टफोलियो, ठीक है। बहुत सारा डिटेल में नहीं जा रहा हूँ, डिटेल होता तो ये ऐसे होता कि ये वाली जो लाइन है, यहाँ एक पोर्टफोलियो बना, यहाँ एक पोर्टफोलियो बना, यहाँ ए बी सी है, यहाँ ए बी सी है, और यहाँ जो स्टॉक्स, यहाँ जो पोर्टफोलियो बना है उसको बोलते हैं मिनिमम वेरिएंस पोर्टफोलियो। बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जा रहा हूँ, काम टारगेट क्या है, क्वेश्चन हो जाए और क्लास खत्म करें, क्योंकि इतना लंबा रिवीजन तो पहली बार देखा होगा आपने। ये कोई रिवीजन हुआ कि सर, ये तो क्लास ही हो गई पूरी। पढ़े, ध्यान से सोच के बताना बस। एक करवाया था मैंने क्रिटिकल लाइन, सुनना ध्यान से। एक्स का रिटर्न पंद्रह परसेंट और यहाँ बीस परसेंट, फिर अगली बार एक्स का रिटर्न अठारह आया तो ये छब्बीस आया। सर इसका मतलब सर एक्स बढ़ता है कितने परसेंट से, तीन से, तो वाई कितने से बढ़ता है, छह से, है ना यार। एक्स तीन से बढ़ा तो वाई छह से बढ़ा। अब क्वेश्चन है कि अगर एक्स एक से बढ़ेगा तो बताइए यहां अगर ये उन्नीस आता तो ये कितना आएगा। बस कॉमन सेंस लगा के काम कर सकते हो अगर है तो।
सर ये तीन से बढ़ा तो ये छह से बढ़ा, तो ये एक से बढ़ेगा तो सर ये दो से बढ़ेगा ना, तो सर आंसर आ जाएगा 28%। यस, पर ये 28% लाने का और एक तरीका है जिसको बोला जाता है क्रिटिकल लाइन। दोबारा करवा रहा हूं मैं रिवीजन में, क्यों? क्योंकि मुझे जरूरत है। अब वो कैसे किया जाता वो इंपॉर्टेंट है, सुनना ध्यान से। और क्रिटिकल लाइन है y is equal to b plus m x. Sir ये क्या है? ये y है, हाँ, और ये x है, बीस है, बीस इधर लिखा, कोई दिक्कत है ना? कोई दिक्कत नहीं। और सर b क्या है? b कुछ नहीं है, b को b ही लिख दो। और x कितना सर? x है पंद्रह, पंद्रह यहां लिखा। और सर m क्या है? m कुछ नहीं, m को m लिखा, कोई दिक्कत नहीं सर। ऐसे ही फिर y, सॉरी x, y कितना है सर? y है छब्बीस, छब्बीस को छब्बीस लिखा, b को b लिखा, प्लस को प्लस लिखा। और सर यहाँ अठारह है तो x की जगह आ गया अठारह, m का m, इसको कट गया, b से b cut गया, आंसर निकाला तो m का वैल्यू कितना आ गया? m का वैल्यू आ गया टू। ठीक है सर, ये क्यों करवा रहे, जरूरत है भाई। ये आ गया टू, एग्री ना यार, मैं ये अट्ठाईस लाने का ही जुगाड़ कर रहा हूं, जुगाड़ कुछ इस तरह से कर रहे हैं। अब जबकि टू मिल गया तो क्या इसको मैं इस इक्वेशन में रख सकता हूं? यस, ट्वेंटी, बी नहीं मालूम, फिफ्टीन और टू तो मालूम है, तो इस इक्वेशन में तो बी का वैल्यू आ गया माइनस टेन। तो फाइनल ये इक्वेशन बन के आई। Y जब भी निकालना है तो b मतलब जहां से start minus ten plus m कितना है टू और x, मतलब सर x आप बोलते जाना, x यहां अगर मैं बोलते जाऊंगा तो आप y का रिटर्न निकालते जाओगे। यस, देखो x बोल रहा हूं, x मैंने कहा उन्नीस, तो उन्नीस इंटू टू, उन्नीस into two minus ten, twenty eight percent. वाह सर, मतलब सर, सर सुनो, अगर ये होता, ये होता, ये होता, और देखते हैं सर, ये होता, कुछ भी लिखूं क्या? यस, अगर ये होता सर पच्चीस परसेंट तो y बता सकते हो कि यस, पच्चीस इंटू टू माइनस टेन, चालीस परसेंट। आप देख लेना कैसे आएगा कॉमन सेंस लगा के। जो आप कॉमन सेंस लगा रहे हो उसको मैंने इक्वेशन में कन्वर्ट कर दिया, दैट्स it. सर इसकी जरूरत कहां है, है? मान लो दो स्टॉक है, वेट का टोटल क्या होता है वन, तो अगर मैं कहता हूं इसका वेट है पॉइंट सेवन तो वाई का वेट पॉइंट थ्री, इसका वेट, वेट का टोटल तो वन होता है ना। ये सर ये टाइम पास कर रहा है, इस पे आ जाओ, this is most important example.
सुनो भाइयों सुनो, अगर मैं आपसे कहूं एक पोर्टफोलियो बनाया हमने, पोर्टफोलियो ए, उसमें तीन सिक्योरिटी है, एक्स, वाई और जेड, और इसका वेट है पॉइंट फाइव, इसका वेट है पॉइंट थ्री, इसका वेट है पॉइंट टू। एक पोर्टफोलियो बनाया और एक पोर्टफोलियो बनाया बी, जिसमें भी वही तीन सिक्योरिटी है, एक्स, वाई और जेड, और वेट है point four, point two, point four. मैं कह रहा हूं कि मान लो और एक, और यहां मैं कुछ भी लिखूं, अगर मैं लिखूं यहां लिख दूं पॉइंट सिक्स, तो बता सकते हो इसका वेट क्या होगा, इसका वेट क्या होगा। यहां मैं कुछ भी लिख सकता हूं, तो क्या इसका वेट बता सकते हो? मैं बोल के, मैं मान के चल रहा हूं लीनियर, लीनियर वो लिखना पड़ेगा क्योंकि यार मैं पूरा कॉन्सेप्ट नहीं समझा सकता। अब आराम से काम करना। अगर मैं कहता हूं यहां है पॉइंट सिक्स, वैसे तो जुगाड़ लगा के आप कुछ भी कर सकते हो कि सर ये वन से कम हो रहा है तो ये भी वन से कम हो रहा है तो ये टू से बढ़ रहा है, है ना। तो सर ये टू से बढ़ रहा है तो फिर ये किससे कम होगा, किससे कम होगा, हो जाएगा। ये टू से बढ़ रहा है तो देखो, देखो वैसे तो नॉर्मल कॉमन सेंस लगा के तो कर, कर ही सकते हो, बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं है। सर ये वन से बढ़ रहा है, पाँच से चार हो गए, तीन, ये भी वन से कम हो गया और ये टू से बढ़ गया। अगर मैं कहता हूं कि ये हो गया पॉइंट सिक्स, ये टू से बढ़ा तो सर ये भी टू से बढ़ेगा और यहाँ क्या जाएगा पॉइंट फोर और यहाँ क्या हो जाएगा जीरो। मैं कोई कॉमन सेंस लगाना ही नहीं चाहता, कोई कॉमन सेंस का नंबर नहीं मिलने वाला है सर, आपको काम करना पड़ेगा। मैं क्या पूछ रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि चलो यहां है पॉइंट थ्री फाइव, तो बताओ यहां का वेट और यहां का वेट क्या आएगा। तो अब अभी एक मिनट के लिए आप z को इग्नोर कर दीजिए, वो बाद में देखेंगे, पहले ये वाला वेट निकल सकता है साइमल्टेनियस इक्वेशन से। Y is equal to B plus M X, Y point three इधर लिखा, B नहीं मालूम क्या है, M नहीं मालूम, X है पॉइंट फाइव, ऐसे दूसरा एक्शन पॉइंट टू इधर लिखा, B point four point, इस इक्वेशन को सॉल्व किया। जब इस इक्वेशन को सॉल्व किया तो M आ गया वन और M one आ गया, तो put value of M in one, equation one में डाल दिया, तो वैल्यू ऑफ किया तो ये आ गया माइनस पॉइंट टू, तो फाइनल इक्वेशन मेरा ये वाला बन गया। अब x यहां मैं कुछ भी लिखूं तो y का वैल्यू हो जाएगा, अब y का वैल्यू आ जाएगा तो z का तो यार वेट का तो टोटल वन होता है। सपोज मैंने यहां लिखा पॉइंट थ्री फाइव, तो point three five into one minus point two, तो सर ये आ गया पॉइंट वन फाइव।
इक्वेशन में रखकर ये आ गया सर पॉइंट वन फाइव और point three five plus point one five minus, और ये आ गया सर, ये पॉइंट फाइव आ गया। चाहो तो आप चेक कर लीजिए कैसे आया, मैं फिर से बताऊं। ये मुझे पता लगाना, ये पता लगा तो इन दोनों को जोड़ दोगे तो ये तो निकल जाएगा, वन में से माइनस कर देंगे, इक्वेशन से निकालना। नॉर्मल तो ऐसे निकाल सकते, क्योंकि इसमें ये वन से कम होता तो ये भी वन से कम होता और ये टू से बढ़ता है डबल से। अब देखो सर ये पॉइंट फाइव से कम हुआ तो ये भी पॉइंट फाइव से कम हो गया और ये टू से पॉइंट, ये वन से बढ़ गया। कॉमन सेंस नहीं लगाना, कॉमन सेंस नंबर नहीं मिलने वाला, करना ऐसे ही पड़ेगा, ठीक है, ओके। और सुनो, वेट माइनस में आ सकता है कि आ सकता, शॉर्ट सेलिंग पॉसिबल है यार, इतना तो कौन से पता है आपको कि वेट तो माइनस में आ सकता है, ठीक है। चले आगे, यह है क्वेश्चन नंबर नाइन। यही क्वेश्चन आया था भाइयों इस अटेम्प्ट में। लिखा an investor has two portfolio known to be on minimum variance set for a population of three security ABC having below mention weights, weight of A, weight of B, weight of C. एक पोर्टफोलियो बना रहा है एक्स और एक पोर्टफोलियो बना है वाई। एक्स, एक्स में ये पैसा लगा है, वाई, वाई में ये पैसा लगा है। तो टोटल मिलाकर मेरा पोर्टफोलियो, मेरा पोर्टफोलियो एक्स और वाई दोनों है, ऐसा नहीं है कि एक्स और वाई दोनों जगह। It is suppose that there are no, ये देखो ये काम की चीज है, बोले शॉर्ट सेल पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, मतलब वेट माइनस में आ सकता है, वो समझाने की कोशिश कर रहा है। What would be the weights for each stock for a portfolio, हर एक स्टॉक का, मेरा पोर्टफोलियो तो ये पूरा की पूरा है, बोले हर एक स्टॉक का वेट बताइए अगर आप पांच हजार रुपए लगा रहे हो एक्स में, ये जो मैंने एक पोर्टफोलियो बना है ना, इसमें कितना रुपए लगा है पांच हजार, और ये जो पोर्टफोलियो बना इसमें कितना पैसा लगा है तीन हजार। तो बताओ ए में कितना पैसा लगा, निकल सकता है। देखो कैसे किया, एक्स में कितना पैसा लगा है पांच हजार, उसको इस रेशो में बांट दिया पंद्रह सौ, दो हजार, पंद्रह सौ। वाई में कितना पैसा लगा तीन हजार, उसको भी बांट दिया छह सौ, पंद्रह सौ, नौ सौ। तो टोटल इसमें इक्कीस सौ लगा, इसमें पैंतीस सौ लगा और इसमें चौबीस सौ लगा। परसेंटेज बता दो, इक्कीस सौ डिवाइडेड बाय टोटल कितना है मेरा पैसा आठ हजार, पैंतीस सौ डिवाइडेड बाय आठ हजार, चौबीस सौ डिवाइडेड बाय आठ हजार, तो ये निकल गया मेरा। इसमें कोई दिक्कत नहीं है कैसे भी, ठीक। सबसे जबरदस्त चीज क्या है, ये वाला ये क्या बोल रहा है, suppose the investor invest four thousand out of eight thousand, बोले और एक पोर्टफोलियो बनाने का सोच रहा है जिसको बोल रहे हैं हम जेट, और इसमें आठ हजार में से एक्स में पैसा, सिक्योरिटी ए में पैसा लगा रहा है पॉइंट फाइव, तो बताइए बैलेंस बी और सी में किस तरह से एलोकेट करोगे। तो एक मिनट के लिए सी को भूल जाते हैं। Equation y is equal to, y is equal to B plus M X, तो point four is equal to ऐसा बनाएँगे ना यार, point four is critical line बोलते हैं, b into point three zero M, point three zero M, ऐसे पॉइंट फाइव बी ये कट गया तो एम आ गया वन, इसको पुट किया इसमें तो y कितना आ जाएगा, b कितना आ गया माइनस पॉइंट सेवन, और ये y का इक्वेशन निकल गया है, निकल ही सकता है। अब तो x पता लग गया, x का पता है पॉइंट फाइव, तो y का पता लग सकता है क्या? Yes sir, point five into one minus में plus point seven, sir point two. अगर ये पता लग गया पॉइंट टू तो ये कितना आ जाएगा पॉइंट थ्री, और फिर पैसा लगा दो, कितना लगाना था आठ हजार, चार हजार यहाँ हो गया तो बचा हुआ तो निकाल ही सकते हो, चार हजार ये है, सोलह सौ ये है और चौबीस सौ ये है। ठीक है, इस अटेम्प्ट में क्या हुआ था, इस अटेम्प्ट में क्वेश्चन अच्छा था, थोड़ी बहुत गलतियाँ थी क्वेश्चन में, पर वो इग्नोर करने वाली गलतियाँ थी। पर सबसे बड़ी समस्या बच्चे इसलिए परेशान हो गए थे क्योंकि वेट माइनस में आया था। भाई वेट माइनस में आ सकता है, शॉर्ट सेल लिखा तो है शब्द, इसमें शॉर्ट सेल नहीं लिखा था, पर यार वेट माइनस में आ सकता है। ये वाला क्वेश्चन है और कब आया था, मई दो हज़ार तेईस में। ठीक है, वही है, दस हजार है, दो पोर्टफोलियो एक्स और वाई और थ्री टू टू में बांटना है, तीन सिक्योरिटी है एक्स वाई जेड, तो बताइए वेट ईच स्टॉक का, वो तो हम निकाल सकते हुए, पहला वाला पार्ट इजी है, मैं पहले पार्ट पे बात ही नहीं करूँगा। दूसरे पार्ट पे एक और पोर्टफोलियो बनाना चाहते हैं Z, calculate the amount allocated to B and C if half of the fund, मतलब पॉइंट फाइव इसमें लगा रहे हैं, तो बताइए वाई में कितना पैसा लगेगा और जेड में कितना पैसा लगेगा। गलती से इसने बी और सी लिख दिया था, यहाँ लिखा होना चाहिए था वाई और जेड, बस इतनी गलती हो गई थी इंस्टीट्यूट, ये एकमात्र गलती, बाकी और कुछ नहीं था। आईसीएआई ने गलती कर दिया, बी और सी लिख दिया।
यहाँ भी गलती है, यहाँ एक्स वाई नहीं है, ये पोर्टफोलियो ए है, ये पोर्टफोलियो, ये हमारी गलती, हमारी हमारी गलती, ठीक। यहाँ ए और बी है, ठीक, यहाँ वाई और जेड होना चाहिए था, ठीक ठीक है सर। तो बस फिर क्या था, point two five, point three zero और पॉइंट फोर फाइव, तो यहाँ एम आ गया टू और एम को पुट कर दिया तो आंसर आ गया, वा इक्वेशन बन गई हमारी, इक्वेशन आ गया, इक्वेशन तो वेट ऑफ वाई, ये दिक्कत है, माइनस में आ गया तो आ जाने दो ना भाई, माइनस में दिक्कत क्या थी, वाई का वेट माइनस में है, शॉर्ट सेलिंग है तो माइनस में आ सकता है, और वेट ऑफ जेड वन, पूरा वेट पूरा होता है one, one minus minus point five हो गया, माइनस पॉइंट वन तो पॉइंट सिक्स फाइव हो गया। यहाँ बच्चों से दिक्कत हो रही थी। और फिर आपको अमाउंट बताना था और ये पंद्रह सौ शॉर्ट सेल है। अच्छा क्वेश्चन था ये वाला, कॉन्सेप्ट जरूरी है, कितना भी कर लो, कितने भी क्वेश्चंस बना लो, बिना कॉन्सेप्ट्स के नहीं होने वाले। तो खत्म कर रहा हूं, बस खत्म पोर्टफोलियो, अब कुछ नहीं। सारे क्वेश्चंस कवर किया, पर मैं आपको यही सलाह दूंगा कि प्लीज एक बार पेन कॉपी उठाकर बना लेना क्वेश्चंस। सर सेलेक्टेड क्वेश्चन का लिस्ट डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, जो अभी देख रहे होगे, एक दो दिन में देख रहे होगे, हो सकता है कि उनको ना मिले, पर फिर मैं डिस्क्रिप्शन चेंज कर दूंगा और पोर्टफोलियो के जो सेलेक्टेड क्वेश्चंस है उसकी लिस्ट आपको प्रोवाइड कर दूंगा, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन तो रिवीजन होने से ला, लास्ट में। ठीक है। तो यही था टारगेट, बस रिवीजन का टारगेट यही था कि यार सारे ही क्वेश्चंस कवर हो जाए, that's it. इसमें दो टॉपिक मैंने नहीं करवाए हूँ पोर्टफोलियो का, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि सिक्योरिटी एनालिसिस हो जाए उसी के बाद करवा दूंगा, या सिक्योरिटी एनालिसिस के साथ साथ करवा दूंगा। उसमें एक टॉपिक था एफिशिएंट मार्केट हाइपोथेसिस, जिसमें रन टेस्ट वगैरह था, और दूसरा था शार्प ऑप्टिमाइजेशन मॉडल। बहुत सारे बच्चे बोलते हैं शार्प ऑप्टिमाइजेशन मॉडल को छोड़ सकते हैं कि नहीं छोड़ सकते, करना है, एग्जाम देना है तो पूरा ही दो, छोड़ोगे आ गया अटेम्प्ट रुकेगा, आप जिम्मेदार होगे। ठीक है, thank you so much, bye bye, खत्म।